सब्सक्राइब इसके बाद । इस पर चुश बहुत सारे डॉक्टर्स जूडएं और अपना ज्यान साझा कर सके हमारे इसी कोशिश के तहट आज हमारे उनिवरसिटी से एंडी कर रही हैं डॉक्ट्टर कूपा वाला आज का मैम का topic rare remedies के बारे में है ये topic शुरू करने से पहले मैम के बारे में थोड़ी सी basic जानकारी देना चाहूंगा क्रूपा जितेंद्र सिंग वाला बैसिकली इनका जो बैसलर्स है वो स्वामी विवेकानन्द होमेप्थिक मैटिकल कॉलेज हाव नगर महाराजा कृष्ण कुमार सिंग जी उनिवर्सिटी से कंप्लीट हुआ है यह भी अपना एमडी होमेप्थी कर रही है मटेरिया मेटिका से मेटिकल कॉलेज आरिल उनिवर्सिटी आज के बारे में हैं और किसी नेटवर्क प्रॉब्लम क्यों ऐसे माम अपनी जॉइन कर नहीं पाई है पुढ़ी देर में कर लेंगी तो तब तक के लिए रेरे मेटि है अब है अब सुपबाले ही हैं अब आटिक है अब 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 स्रक्राइब की आवाज बहुत साफ नहीं आ रही है थी सर अब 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 आज हम इन होमियोपेति में कुछ ऐसी मेडिसिन्स है कि जिनके बारे में हमें बहुत पम पता होता है और जिनके इंडिकेशन के बारे में इतनी जानकारी नहीं होती है तो मैं जब अभी फिलहाल में M.D. में स्टड़ी कर रही हूँ तो पढ़ाई के दोरान मैंने कुछ ऐसी होमेपेथिक मेडिसिन्स के बारे में पढ़ा है और इंफोर्मेशन एकठा की है जो मैं आज आप सब के साथ इस माधियम से शेयर करना चाहते हूँ है तो हम कैसी मेडिसिंस को रैर मेडिसिन्स कहेंगे और कुछ मेडिसिंस जिनके स्पैसिफिक इंडिकेशन होते हैं कुछ डिजिस कंडिशन में जो मैं अभी शेर करूं कि आप सब के साथ तो होमेपेथी में बहुत सारी अलग-अलग प्रकार की मेडिसिन होती है तो प्रकार की मेडिसिन्स में हम सब को पता है और ज्यादा तर यूज करते हैं कि वह बहुत सारी डिजिस कंडिशन में कवर करती है और बहुत-ती कंस्टिटूशनल मेडिसिन की तरह यूज होता है तो रेर मेडिस ऐसी मेडिसिन्स होती है इनकी इतनी सारी सिस्टम पे अफेक्ट नहीं होता है जिनका स्पैसिफिक इंडिकेशन होता है और ऐसी मेडिसिन्स जो पैसिफिक डिजिस कंडिशन में ही यूज होती है ऐसी मेड जो अपनी एक्षिन में बहुत स्पेसिफिक होती है और ज्यादा तर रेमेडीज हम और गन मेडिसिन की तरफ भी यूज कर सकते हैं ने अर्गेनोन में एफऊरीजम 105 और 106 में पै्थोजिनेटिक इफेक्ट पैथोजिनेटिक पावर उप मेडिसिन के बारे में समझाया है और पैथोजिनेटिक पावर मेडिसिन के हमें पता होना चाहिए दाकि हम कुछ पैथोजेनिक डिजिस के इंडिकेशन के लिए हम उन डिजिस कंडिशन को ट्रेट करने के लिए ऐसी रेर रेमेडिस को यूज कर सकते हैं तो ऐसी रेर रेमेडिस का एडवांटेज और उनके साथ-साथ उसके कुछ डिसद्वांटेजिस भी होते हैं तो ऐसी रेर मेडिस्स के एंडवांटेजिस में हमें ज्यादा तर उनकी पैथोजिनेटिक इफेक्ट बहुत अच्छी मिलती है उसके साथ-साथ उनका सिलेक्शन ऑफ मेडिसिन बहुत इजी होता है डिजिस कंडिशन के बेजिस पे हम उसे चूज कर सकते हैं और मेंली उनके गाइडिंग सिम्टम पैथोलोजिकल होते हैं और ऐसी मेडिसिन्स हमें पैलिएट्व ट्रिटमेंट के लिए भी यूसफुल रहती है और ऐसी मेडिसि के डिटेल में कैस्टेकिंग लेने की कोई ज़रूरत नहीं है हमें कुछ कैसी में इतने ज्यादा सिंप्टम्स नहीं मिलते हैं कुछ ऐसी बहुत ही पैथोलोजिकल और डिस्रॉक्तिव पंडिशन्स डिजिस कंडिशन होती है जिनके जिनमें हम इतने अच्छी तारगी के केस नहीं ले सकते हैं तो उनमें हम ऐसी रेर रेमेडिश यूज कर सकते हैं एक बहुत बड़ा डिसद्वांटेज है रेर रेमेडिश का कि वो ड्रॉग अवेलिबिलिटी उन्ती नहीं होती है उनकी पॉटेंसी की रेंज भी बहुत तॉम रहती है स्यादा तर रेर गांटिस के साथ बिसिस कंडीशन में यूस्फूल रहती है रेर मेडिश तो पहली मेडिशन है जिंकं मेलरिय बेलरियन Zincum Valerianum का बहुत ही एक specific indication है any kind of neuralgia जो Zincum में हम use कर सकते हैं उनके साथ-साथ बहुत सारे nerve related symptoms हमें मिलते हैं पेशन्ट जब epilepsy वाला केसिस होते हैं epilepsy के केसिस होते हैं उनमें Zincum Valerianum बहुत अच्छा effect देता है Conversion अगर पेशन्ट बोलेंगे कि Conversion आते हैं लेकिन पता नहीं चलता कि कैसे symptoms आ जाते हैं Conversion के पहले भी पता नहीं चलता अचानक से Conversion आ जाते हैं तो अगर ऐसे symptoms मिलते हैं किसी disease condition में तो हम Zincum यूज कर सकते हैं उनके साथ-साथ Cliplessness Children में दिखने को मिलता है Multiple Sclerosis में Zincum बहुत अच्छा effect देता है Trigeminal Neuralgia जो बहुत ही painful होता है और Facial Neuralgia में भी Zincum बहुत ही अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं Spigelia की तरह हम Facial Trigeminal Neuralgia में Zincum को यूज कर सकते हैं उसके साथ-साथ sa-ath sleeplessness के साथ-साथ但是 helping them a malach째 condition दिखने को मलती है और पेशन्ट बहुत ही RESTless होते हैं Zincum wel vegetarian में के दूसरी medicine है जीजिया औरिया ये जीजिया औरिया में लीजेका इनका common name है नीडो पान नीम ये जीजिया ओर्या मेंली hysterical और epilepsy और कोरिया की condition में useful रहती है जीजिया ओर्या की पेशन्ट जो होते है वो उनमें ट्वर्चिंग, तर्किंग और नर्वसनेस देखने को मिलता है symptom है कि फिजिडिटी, korea-like feeling, especially in legs hysteria और hypochondriasis में भी बहुत अच्छी तारिके से useful रहती है जीजिया ओर्या इसी मेडिसिन है जो टेरेंट्यूला के साथ बहुती करीब है कि हम उन्हें डिफ्रेंशियेट कर सकते है उनको compare कर सकते है टेरेंट्यूला के साथ क्योंकि जीजिया ओर्या के भी तेरेंट्यूला के साथ अल्टर्नेट्यूला के साथ अल्टर्नेट्यूला की तरह और इसके अलावा clinically हम ओर्या ओर्या सिस्ट में भी जीजिया ओर्या ओर्या यूस कर सकते है very important for ovarian, especially left side ovarian cyst जिनमें apis और polosyn की इतनी effect नहीं मिलती है तो हम जीजिया ओर्या को consider कर सकते है तीसरी remedy है योहिम बीनम योहिम बीनम mainly labiata family की medicine है यह mainly sexual related situation के लिए बहुत useful रहती है जिनमें very high sexuality होती है और clinically हम योहिम बीनम को importancy के cases में ज्यादा तर यूस कर सकते हैं जिनमें erection issues रहते हैं importancy रहती है उनमें योहिम बीनम बहुत अच्छी तरीके से useful रह सकती है और importancy और यह sexual related condition ज्यादा तर neuroasthenic means psychological state के लिए importance ही रहती है psychological disturbance के वज़े से mainly psychological state दिखने को मिलता है इसके पीछे importance के reason इनके साथ-साथ यह neuroasthenic और sexual related situation में ज्योहिम बीनम बहुत हम compare कर सकते हैं closely onus komodium के state के साथ और importance के साथ-साथ patient को guilt और sleeplessness और यह hysterical condition भी देखने को मिलता है यहीं भी नम्रे उसके बाद medicine है यूस्निया बार्बाटा यूस्निया बार्बाटा यूस्निया बार्बाटा mainly headache के लिए बहुत ही important medicine है अगर there is a bursting type of headache जिन में congestive type of headache जिन में belladonna या glonoine की action काम नहीं आती effect नहीं डेती जिन केसिस में उन केसिस में हम यूस्निया बार्बाटा को यूस्निया बार्बाटा को यूस कर सकते हैं इनका state mainly glonoine और belladonna के headache के साथ हम compare कर सकते हैं जिन में congestive headache होते हैं sunstroke होते हैं और bursting feeling होती है head में इनके साथ-साथ third eye socket में बहुत ज्यादा pain रहता है eye pill as if it would burst तो अगर in cases में अगर ऐसे symptoms मिलते हैं तो हम पहले हमारे mind में glonoine belladonna अगर इनकी effect अगर इसी तरीके से नहीं मिलती तो हम यूस्निया बारबाटय की तरफ जा सकते हैं उसके बाद medicine है vanadium vanadium एक metal metal है कि जो हम अगर periodic table में अगर पता होगा तो vanadium 4th row को belong करता है कि जो काली और केरकेरिया के बहुत ही पास में vanadium metal है और उसके उपर बाराइटा है तो हम देख सकते हैं कि वो closely काली और केलकेरिया की तरफ एक्ट करता है vanadium में mainly feeling of hesitation बहुत दिखने को मिलती है vanadium में feeling of failure और patient को ज्यादा तर ऐसा लगता है कि अगर मैं ये कर पाऊंगा अगर ये करने से में fail हो गया तो कोई भी situation आती है तो patient परसन से लिए उस situation को करने के लिए तयार हो जाता है लेकिन कुछ समय के बाद उनको failure के fear होते है तो वो अपने events जो है वो पॉस्पॉन करने की ट्राइ करता है तो ये mental state है vanadium का और clinically हम देखे तो vanadium mainly उनकी action हम देखे तो वो catalyzer है और mainly हम clinical indication के बारे में सोचे तो vanadium एनेमिया के cases में बहुत ही अच्छी तरीके से useful रहता है और जिनमे degenerative liver disease है with skin issues ऐसे cases में vanadium बहुत ही अच्छा result देता है और degenerative liver disease में अगर हम देखे तो hyperlipidemia है और mainly blood related condition अगर हम देखे तो arteriosclerosis है और brain के related degenerative changes है जैसे की Alzheimer तो अगर ऐसे cases में pathologically हम देखे तो vanadium बहुत ही अच्छी effect देता है इसके बाद medicine है valeriana यह भी बहुत ही यह बढावापभपधी medicine है valeriana generally hysteria, over sensitive and nervous affection cases में useful रहती है mainly hysterical fletulency इसी देखने को मिलती है और पेशन्ट जनरली ऐसा फिल करता है कि बहुत ही लाइट फिल करता है अजिव पेशन्ट हवा में तेहर रहा है या ऐसी फिलिंग आती है उनको उसके साथ-साथ पेशन्ट को irritability और hallucination ज्यादा तर night hallucination दीखने को मिलता है उसके साथ-साथ वेलरियाना ज्यादा तर useful होती है है अगर पेशन्ट पेरफ के सामीन पे तूरंथ रहता है तो उनको पेन होती है और उसके अलावा पेन फिल नहीं होता लेकिन अगर वह फ्रोर्ट पर बग और पेर रखते पैर तो उनको पेन-फिल होता है यह स्पेसिफीक तान था कंगा इसे स्म्टम्स मिलते हैं केस में तो हम वेलरियाना के बारे में सोच सके हैं इनके अलावा पेशन्ट को हील पेइन भी होता है जाधा तर बैठने के दोरान और यह चिर्ण में अगर हम देखे तो वेलरियाना जो है वो वमेटिंग की हिस्ट्री में बहुत जाधा इस्पूल रहती है अस्के है कि उज हऊए इस्पूल्डिया यह चहीटी सिफैटे जीनके कारण अगर वुमिटिंग होती चिल्डरन में तो वेलरियाना कि जीनके उसके साथ बाद में है स्टीलिंजिया, बहुत ही स्पेसिफिक रेमेडी है for rheumatism and scrofulous affection. इसके साथ साथ स्टीलिंजिया में, स्टीलिंजिया में mainly spurs family को बिलोग करती है, spurs family ऐसी group of remedies spurs family की है जो लोटो डायरिया प्रोड्यूस करती है और mainly rheumatism में अगर हम देखे तो chronic periosteal rheumatism, उसके साथ साथ अगर lymph node affection है, तो हम स्टीलिंजिया के बारे में सोच सकते हैं, बिल्कुल, अगर ये rheumatism में lymph node affection साथ साथ देखने को मिलता है, जिनमें अगर काली आयोड, सुसलिनम, फाइटोलाका, कोई clear indication के साथ अगर effect नहीं देती हैं, तो उनके केसे में हम स्टीलिंजिया को उसकते हैं, ये एक glandular remedy है, जिनके साथ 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 सेकेंट्री सिफिलिस कंडिशन में भी स्टीलिंजिया यूसफूल रहती है, उसके बाद में है क्वेर्कस, क्वेर्कस में में अल्कोहल एडिक्शन के केसे में यूसफूल करती है जो चैनाबिस फैमिली है उन में से यह द्रग हाती है क्वेर्स जो है मिल्याड फैमिली का में थीम रहती है ज्यादा तर प्रेशराइट पिल करते हैं उनको लगता है कि हम किसी सिचुएशन में श्टक हो चुके है और उन सिचुएशन से बाहर निकलने की वो करते हैं और पेशन्ट को प्रीडंग चाहिए हो लेकिन अल्कोहलिजम और अल्कोहल एडिक्शन के कैसिस में ये बहुत मंद के बाद अपना रिजर्ट देती है क्वेर्कल्स और अल्कोहल अगर पाल्स के सिंटम है तो ऐसे कैसिस में ये बहुत ही अच्छी तरीके से यूस्पूल रहती है डोक्टर बर्नेट ने क्वेरकस यूज की थी बहुत ही पूरे कैसिस थे जो प्रोनिक अल्कॉछिम शीरोसिस के बहुत ही ज्यादा एडवांस केसिस थे उनमें डोक्टर बर्नेट ने ये मेडिसिन यूज की नेक्स्ट रेमेडी है सीडर मेकरे सीडर मेकरे में यूसफुल रहती है पाल्स फिशर के कैसिस में जिनमें बहुत ज्यादा पें रहता है आफ्टर पासिंग स्टून जो किसी नाइट्रिक अगर हम सोचे ऐसे कैसिस में पहले हम नाइट्रिक असे के बारे में सोचते है कि तो नाइट्रिक अगर एक्त नहीं कर सकते तरिके से तो उनके केसिस में हम सीड़ मेक्रे यूस कर सकते हैं दूसरी मेडिसिन है सेलीसिलीक एसेड मेनली वीकनेस जो इन्फ्लुएंजा फीवर के बाद वीकनेस पेशेंड में देखने को मिलती है। उनमें salicylic acid बहुत अच्छी तरीके से यूस्पूल रहती है पहले हम चाइना देते हैं ऐसे cases में लेकिन अगर चाइना के अलावा आपको कोई ऐसी medicine के बारे में चाइना के अलावा ऐसी salicylic acid ऐसे cases में इंडिकेटेड है और salicylic acid में दूसरा रुमेटिजम भी देखने को मिलता है रुमेटिजम अलोंग विद काली आयोड हम सोच सकते हैं salicylic acid के बारे में दूसरी medicine है थीयो सीने मिनम heocenaminum जादा तर old age के cases में useful रहती है with otosclerosis, pathological condition जिन में ear issues cause vertigo ऐसे old age के cases में heocenaminum useful रहती है यह mainly उनका keynote symptom है कि resolving scar tissue heocenaminum मेरा एक case थाथ cheloid care जो patient को सिर्फ दो ही symptom थे cheloid scar on the upper back और उनके साथ-साथ itching सिर्फ थोड़ा बहुत itching होता था उनके अलावा दूसरा कोई symptom इतना specific नहीं था तो उस case में मैंने theocenaminum 30 potency में यूस की थी with frequent repetition तो विदिन 1 month जो किलोड का scar था वो एकदम चला गया था skin बिल्कुल नॉर्मल हो रहती तो अगर scar tissue या फिर दूसरे sclerosis के cases में हम theocenaminum use कर सकते है उसके साथ-साथ पॉर्णिया की opacities या फिर cataract में भी theocenaminum बहुत यूस्पूल है और दूसरी medicine है scutale या जो common name है उनका skull के यह medicine main nervous sedative है जो का cardiac irritability भी देखने को मिलती है scutale area में mainly fever कोई भी fever हो when nervousness और fear रहता है fever के बाद भी तो हम scutale area के बारे में सोच सकते है और अगर कोई patient का fever और fever हो उनके साथ-साथ अगर nervousness और weakness रह जाती है fever के बाद fear रह जाता है तो ऐसे conditions में हम scutale area को use कर सकते है patient generally हमने देखा होगा covid के time में patient को बहुती ज्यादा fear रहता है कि उनको कुछ हो जाएगा कोई infection लग जाएगा अगर वो बाहर निकलेंगे तो कुछ भी हो सकता है मतलब ऐसी condition में हम जो ज्यादा तर उनका mental state है वो arsenic और opium के साथ हम compare कर सकते है तो ऐसी जिनमें calamity देखने को मिलती है ऐसे conditions में scutale area यूज कर सकते है दूसरी medicine है निकोलम निकोलम भी एक तरीके का mental है निकोलम बी पूर्थ रोड़ टेबल में पूर्थ रोड़ में आता है जो फेरम के बहुत ही ख्लोज में रहता है जिसकी वज़े से फेरम जैसे कुछ सिम्टम निकोलम में भी देखने को मिलता है पेशेंट में इक स्पेसिफिक होता है निकोलम में द्रीम्स ओफ टीथ फोलिंग और उनके साथ साथ पिरियोडिकल हैडेक होते है उनमें निकोलम बहुत ही अक्षी तरीके से यूस्फुल रहती है में अगर हम देखे निकोलम परसन के तो निकोलम का जो व्यक्ति होता है वो इंजस्टिस बिल्कुल बरदाश्ट नहीं कर सकता वो अगर जाएगा अगर पॉलिस हो या फिर को भी बड़ी और उनके साथ लड़ जाएगा वो ज्यादा तर जस्टिस के लिए स्टेंड लेगा और अपनी कॉमुनिटी अपने ग्रूप के लिए स्टेंड लेगा ऐसे मेंटल स्टेट होता है निकोलम का और यह बहुत ही इंपोर्टन रेमेडी है माइगरेन के लिए और जहां पे बहुत ज़्यादा ही कफ है विद लॉस ओफ एपेटाइट और लो एपेटाइट उनमें नीकोलम यूसफूल रहती है और कफ में एक स्पेसिफिक सिंटम है नीकोलम का कि खासी के दोरान पेशन्ट को अपने थाई पे इस पोजिशन में है और इसके पिरियोडिक सिंटम होती है नीकोलम यूमेडी में और दूसरी है मर्क डल्सिस मेंली इयर केटार के बहुत ही तोर प्रेमेडी है और इयर केटार और विटिकी एक्सुडेट्स उसके साथ साथ रॉपसिकल कंडिशन जो रीनल और कार्डियक डिजिस के वज़े से रॉपसिकल कंडिशन देखने को मिलते है तो उनमें हम मर्क डल्सिस को यूज सकते हैं उनके साथ साथ यह अजिए अगर केटार के हमने बात की तो रहती है और और रॉपसिकल कंडियो साथ बिल्कुन देखने को जिए नियुशन देखने को रहती है दूसरी है पीक्स लिक्मिया अपर रेस्पिरेटरी इटिटिक्स में यूस्पूल रहती है और उस केसिस में जहां पर बहुत साय सुटम हो लेकिन पेशन्ट एक्सपेक्टोरेट नहीं कर सकते और पेशन्ट के बारे में सोचे तो पेशन्ट हमें इसे शो करेगा कि मुझे यहां पेशन्ट हो रहा है तो एसके अगर कोण सबसे घरे में जहां एहां तो रहतीरी सिनलिशन में मिगाया प्योंवेघ्वक्विड घर रहा हुचे कर सकते है इसके साथ साथ स्कील सेट रेलेटड पंटिशन में नेरोटी पिक्स लिक्विड ऒाइड़ा करें जैसे की इरप्शन रहे हैं और उनके साथ-साथ पेट्रोलियम से से हम कंपेर करते हैं पिक्सलिक विडा को स्कीन कंडिशन में दूसरी है आइड़ोफोर्मम आइड़ोफोर्मम में नहीं है तुबर्टुलर कंडिशन तुबर्टुलर माफब ब्रेन है तो इसे पेटोलोजिकल कंडिशन में हम आइड़ोफोर्मम यूसर सकते हैं इसके साथ-साथ पेशन्ट को बहुत ज्यादा पेइन होता है जैसे की मेनिजिटी और ब्रेन रिलेटेड कंडिशन होती है तो उनमें पेशन्ट को बहुत पेइन रहता है वो स्क्रीमिंग शाउटिंग करते हैं पेइन की वजह से उन केसे में हम आइड़ोफोर्मम के बारे में सोच सकते हैं और दूसरा है ट्यूबर्कुलोमा और पॉलोन विद च्रोनिक अंडिजिस्टेट डायरिया और रेस्पिरेटरी कंडिशन में अगर हम बात करें तो ब्रेथलेस्नेस और अस्थमा देखने को मिलता है ज्यादातर लेफ साइड़ेड अफेक्शन्स रेस्पिरेटरी में देखने को मिलता है आड़ोपोर्वमा दूसरी रेमेडी है प्रिब्यूलस प्रिब्यूलस टेरेस्टरी जिसको हम पॉमन नहीं मुनका है इस्ट गंधा जो आयरुवेद में भी बहुत ही इंपोर्टन्ट ड्रग माना जाता है और यह एक इस्ट इंडियन ड्रग है और यह जनरली यूरिनरी अफेक्शन्स में बहुत ही अच्छी यूस्पुल रहती है यह ट्रिब्यूलस में ली प्लीनिकल हम देखे तो रिनर्स्टों की केसिस में ज्यादा तर यूस्पूल रहती है रिनर्स्टों विट रिस्ट्री अफ सेक्शुल डिसफंक्शन और प्साइकोलोजिकल इंपोर्टेंसी देखने को मुलते है तो ऐसे केसिसमें हम रिब्य यूस कर सकते है यह ट्रिब्यूलस जो रिमेडी है वह एगनस के किरशे बहुत ही दूजक्टस के साथ को अ दुसरी रिमेडी है TNT यह TNT mainly रेंबेडी रेंबेडी अर्डिस्रॉक्टिव एक्षिन होती है TNT की यह प्लिनिकल लिए कोई भी ब्लॉड रिलेटेड गंडिशन होती है तो उनमें हम TNT यूज कर सकते हैं ब्लॉड रिलेटेड गंडिशन जैसे की अनेमिया है या फिर यह प्लास्टिक अनेमिया के केसे है उनमें TNT यूज कर सकते है में हम TNT बहुत ही अच्छी तरीक ऐसे इंडिकेटेड है इसका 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 हो जाता है और जैसे की अप्लास्टिक अनेमिया के केसे से उनमें TNT यूज कर रहती है जहां पर अगर हम कोई दूसरी इसी कंडिशन में दूसरी रेमेडी अच्छी तरीके से इंडिकेटेड नहीं रहती है तो उनमें TNT यूज कर रहती है दूसरी रेमेडी है जाते है स्कूकम्चक श्कूकम्चक स्कूकम्चक ये मेली मुकस मेंब्रेन और skin-related condition में बहुती strongly effective है कूकम्चक मेली और इस ताइप ओफ एक्जीम वेर लू अधर रेमेडी में तो हम श्कूकम्चक के सोच सकते हैं और श्कुकम च्खे में पिर पेश्म शल्राय चक पत्रोल criterion की तरह उनकी फिरम प्रोल्म प्रोलंड़ों और पेश्म प्षोलीज राइ अगर पेश्म के तरह सकी तरह सिकलाय çık के तरह सुमेटी थे द Eliis and तो ऐसे केसे में हम हुकम चक को यूज कर से उसके साथ-साथ दूसरी मेडिसिन है, Scroful area यह मेंनली यूजपूल रहती है, तो में होजकिन्स डिजिस अगर हम कहते है, sorry तुमर और होजकिन्स डिजिस अगर हम कहते हैं, और enlarged glandular conditions होती है कि तो में तो हुपी तो कि वारे में हम सोच सकते हैं क्लिनिकली आच दोग के कैसे में बहुत ही अच्छा रिजर्ड देती है अगर हम सोचे इन में स्यम्टम भी दिया गया है वेल्योबल स्कीन रेमेडी हो उसके साथ साथ specific affinity for the breast और breast tumor में बहुत ही अच्छी तरीके से यूस रहती है और उनके साथ-साथ breast nodosity भी देखने को मिलती है scroful area में और deep ulcerated condition होती है, inflammation होता है तो उनमें भी scroful area useful रहती है दूसरी medicine है sacrum office inal sacrum remedy mainly बनती है common name है sucrose या फिर canned sugar ये medicine में ली chronic disease, woman के chronic disease और children में बहुत ही अच्छी तरीके से यूज रहती है जो बहुत sugar यूज करने से condition प्रवेदा होती है उनमें ये सेकरम अफिसिनल बहुत यूज रहती है और इसके साथ साथ सेकरम की अगर हम बात करें तो चिर्ण के केसिज में की एक स्पेसिफिक सिंट्रम है कि चिर्ण जो लार्ज लीम है शेलिंग है लीम में ऐसे चिर्ण के केसिज में सेकरम ऑफिसिनल यूज होती है और मेंटल सेट के अगर हम बात करें तो सेकरम के चिर्ण में ली बहुत इरिटेबल होते है ख्रॉस होते है जिन में वेरी अटेंशन सिखिंग बिहेवर होता है चिर्ण का और जो healthy condition healthy things के लिए मना करते हैं healthy खाने के लिए मना करते हैं लेकिन वह craves for denting things like candies, chocolates और ऐसे चिल्डन को healthy food बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और capriciousness सेकरम के चिल्डन में बहुत अच्छी तरीके से देखने को मिलता है capriciousness मतलब sudden change of mood अगर कोई बच्चे ने मांग लिया कि मुझे ये चोकलेट चाहिए और हमने उसे दे दि तो वह कहेगा कि नहीं अच्छा, ठीके पहले कहले तेंफिल कि देगा कि नहीं मुझे ये चोकलेट नहीं चाहिए मुझे कोई दूसरी चॉकलेट चाहिए अगर हमने कोई ईस दिर्लों के यह उस च्रिरर्ण में डिजायर वह बुए कि देखने को मिलता है और हम उसे सीना और कैमोला contre सकते हैं और अगर हम mental level के बारे में बात करें तो deeper level में जो person है वो बहुत lonely feel करता है और उनको वो sugary comfort चाहिए होता है इसलिए वो ऐसे attention seeking behavior और capriciousness देखने को मिलता है और दूसरी medicine है रस वननाटा रस वननाटा में यूसफुल रहती है और स्कीन सिंटम्स की जो होट एप्रिकेशन से रिलीव होते है या फिर इचिंग इचिंग की जो होट वोटर से रिलीव होती है तो ऐसे specific अगर इंडिकेशन मिलती है को भी केसिस में तो हम रस वननाटा के बार में सोच सकते हैं तो इनके साथ साथ रस वननाटा के बार में तो इसके बाद मेडिसेन है पोप्यूलस पॉपूलस मेडिसेन वो बहुत ही इंपोर्टन रहती है आच्यूट ऑलड के बार में एक्जूट कोल्ड किंडिशन में पॉपूलस बहुत ही यूजूल रहती है उसके साथ साथ सदनली होर्शनेस डीप ओर अच्णफ से चला जाता है धर चूट कोल्ड के बाद और तो एसी कंडिशन में हम पॉप्यूलस यूज कर सकते हैं क्योंकि यह एक इंस्टंट वोइस प्रोड्यूसर है होका की तरह और एक माइंड का सिंटम है पॉप्यूलस का कि पेशन्ट हर किसी से मिलेगा और हर किसी के साथ अपने प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कॉस करेगा तो अगर एकोनिया के साथ ऐसे इंडिकेटिव उस्टंट विटा में देखने को उता है तो हम पॉप्यूलस के बारे में सोच सकते हैं और कॉर्यासिस के केस्स में भी उस्फूल रहती है और वहरती ही हृसनें और प्रेट्ध लेस्नेस और पॉनिया बहुत ही ज्यादा देखने को मिलता है दूसरी remedy है जलापा ज्यादा तर शीड्रेंट के केसे में यूस्फूल रहती है जलापा जब चैल्ड नाइट में ज्यादा तर बहुत ही रेशलेस होता है पीं की वज़े से वो चिलाता है या पर रोने लगता है तो ऐसे केसे में हम जलापा के बारे में सोच सकते हैं जहां कोई दूसरी जैसे की डायरिया के कैसे है चिल्रन में की कोई दूसरी रेमेडी इफेक्टिव नहीं है तो आपके बारे में सोच सकते है और अगर हम बात करें तो जूगलेंस में जूगलेंस में बहुत ही अच्छी दारी केसे यूज रहती है और बहुत अच्छा इफेक्ट देती है और जिनको हम बटरनट कहते है जूगलेंस आपरिगलेंस में स सुगलेंस में उसके साथ-साथ जूगलेंस में इसके साथ-साथ गैस प्रॉब्लेंस बोट दिखने को मिलता है ऐसका सेंटर अटास में वा stoma because of liver affections और liver issues के बारे में अगर हम इसके इन problem में भी बहुत अच्छी तरीके से यूस्फुल रहता है और जूग लेंज इसके साथ साथ तीन में अगर हम बात करें तो लाइकन प्लेनल्स कंडिशन या फिर इंपेटिगो में जूग लेंज बहुत अच्छी तरीके से यूज रहता है और एक क्लिनिकल कंडिशन है रिकरंट बोल्स इन एक्जिला अगर कोई दूसरी रेमेडी काम नहीं कर सकती तो अगर रिकरंट बोल्स हो रहे है एक्जिला में तो हम जूग लेंज प्रिस्क्राइब बिल्कुल कर सकते हैं बिल्कुल लोवर पोटेंसी में और लिवर अफेक्शन में जूग लेंज बहुत ही करीब ही रहती है चैलीडोनियम के साथ उनके सिम्टम्स बहुत ही कंपेर कर सकते हैं उसके बाद है जस्टिश्या एधा टोड़ा कि जो इंडियन ड्रग है इंडियन ड्रग भी हम जनरली इंडियन ड्रग को हम कैसे यूज कर सकते हैं तो इंडियन ड्रग जनरली जहां केसे में अगर पिकुलर सिम्टम बहुत ही कम देखने को मिलते हैं और उस केसे में हम इंडियन डुग जनरली यह सभी मेडिसिन की तरह लोवर पोटेंसी में प्रिस्प्राइब होती है और जनरली उनका इंडिकेशन बहुत ही स्पैसिफिक होता है अगर हम बात करें तो इनमें सब कुछ स्पीजिंग और केटराज से शुरू होता है कोई भी कंडिशन और जनरली अगर जनरली अगर ड्रोसेरा या फिर एंटीम टाट और स्पोंजिया प्रिस्क्राइब करने के बाद भी अगर रिजर्ट नहीं मिलता है तो हम जस्टिशा के बारे में सोच सकते है जस्टिशा की कोई भी कंडिशन रहती है वो चेंज ओफ वेदर से ग्रावेट होती है और जनरली पेशन जो होते है वो होते है और इनके साथ-साथ अनुस मिया के केसिस में जस्टिशा कर रहे हैं आपका समय आपके वो एक मेर्ट बचा है एक मेर्ट में कर दो जी जी बिलकुल यह लास्ट रेमेडी है जस्टिशा हम बात कर रहे थे कि यह एक इंडियन रग है और इनके जो सिंटम से वो स्नीजिंग और केटाल से शुरु होते है कोई भी कंडिशन रेस्टिशा की और इसके साथ-साथ अगर रेस्टिशा में हम पहले रोसेरा, एंटीम टार्ट और स्पोंजिया के बारे में सोचते हैं लेकिन यह इतनी एफेक्टिव नहीं होती तो ऐसे के सिसमें जस्टिशा हम प्रिस्ट्राइब कर सकते हैं कि साथ-साथ इस एक इसमीया की केसे में भी यह बहुत इफेक्टिव रहती है जहां पे लो स्मेल और टेस्ट बिलकुल जला जाता है ऐसे के सिसमें हम जस्टिशा यूज कर सकते हैं जी बहुत बहुत धन्यवाद अच्छा रहा है देराय दुरूस का है मैं कहुंदा देराय दूसर वो नेटवर्क इस्टिश की वज़े से प्राव्म्म जब्जिगर आता है आपको जिक्त प्रियास आपका बहुत अच्छा है अपने पूस्टिश किया है और जो उमीद है कि आगे भी आप इसी प्रकाश अच्छा रहेंगी और हम लोग के सेशन में आते रहेंगी उम्लों के पास मैं समय नहीं है आपको जन्यवाद दते हैं इस मीटिश मेरे सामिल होने के लिए और आपको हैं आगे सकते रहें इस साथ मैं इस सेशन को स्माप्ट करता हूं और ये मिटिल आप दोकर जने जी को आपको चलाप कर दोच्छा जने को दोकर देखने। लिए सकते हैं नहीं हो ये ऑ। भर दोक्त लिएशन के लिम खेवेंगी आपको तै कि अन्यवाद इस साथ, विस्त्वा रहें ग। निस्थे ऑने लिए इसी फिंद छिए सामय को सकी सेशन के लिए। ये से लगवे आई आवेन्स सेज अधर बने बने लिटेश विल्टाइश निवेन शेट दिया ने देक्सेंट। वे नगने जिन मीनीट सिलेंग प्रेरा. तंक ज झाल, इस वालो आ इपन्टिशनल एफिव प्रिन प्रेम प्रिमर्म प्रियम प्रिमर्भ अप्रिय प्रिमिय। और में का आप वीपिघी कर्सेदेश अमेपिधी टूद्से, टूटर्से घूज अमेंपची लोबस्ट अमेपधिघ लिए. and we have three sessions in a row and we have participants from 65 countries presented various papers on this forum and just we completed our Hindi session and from eight to nine the international session in English and nine to ten we have a local language session in Malayalam this is this is that what happens with the habit and with the homophily at EFBH and we have today our guest is Dr. Avinasi from Hyderabad and she has presented various papers in this forum or most all the papers are really excellent or she always go into the depth of the subject and and will come out successfully with some of her cases also and today as you know she is working at Hyderabad and she is having clinic there in Hyderabad even though she belongs to Kerala she is settled down at Hyderabad now and she has more than 10 years of experience that is something great as far as her activities are concerned she is a person who is what working hard to bring homopathy to the topmost level and so such a young generation doctors are the need of the other and we need to continue our system we need to bring our system to the top so we proudly welcome Dr. Veena to the session today Dr. Veena will be presenting all of retrospective analysis this is a topic which she will be talking and anyway we proudly welcome you to the session Dr. Veena to all the doctors and a warm welcome to all of you for to this forum so today I don't have a presentation to present with I want to share my experience so before starting going to the cases I would just like to have a few words please adjust your camera a little more we can see only half part of you yes and that's good okay so uh so uh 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 I submit my pronouns to all my gurus at this opportunity and I also thank IFPH for giving me this opportunity to present uh my experiences in this forum um so I congratulate also IFPH for continuously uh taking this webinar uh since uh three and a half years and it is going successfully throwing a lot of uh experience and insights about homeopathy to all budding homeopathy by sharing um great experiences from all the legends of homeopathy who is practicing now thank you so much um so uh so we will go uh to uh the today's topic follow-up so how a follow-up um gives insight about whether the case is proceeding to a success or a suppression or a better prognosis or a bad prognosis all these things are getting assessed uh by doing a very good follow-up of our cases so generally we give a prescription and okay and the patient says okay then if we leave out without understanding what has happened or without analyzing then we will end up in more failures later if we don't assess the case so when they say I am all right or when they turn up don't turn up if we think the prognosis is good and the prescription is correct we will be ending up in failures later so it's better to always analyze the case and understand how the prognosis is going whether it is for the betterment of the patient or not whether the remedy given um is the correct remedy or only a partial or a totally an unwanted prescription which has gone into suppression so for this uh we just need to understand how the uh what is herring sloth cure we have been uh discussing about herring sloth cure i think from our first year of bhms but why herring sloth cure how scientifically is this herring sloth cure giving insight about the prognosis of the patient these things are more relevant but we tend to not understand during our bhms years so we just say uh we have to see whether the symptoms are proceeding from above downwards from interior to exterior uh from uh most important organ to less important organs and is in the reverse order of um appearance of the symptoms this is what we learn about herring sloth cure why herring sloth cure that we tend to not analyze or understand during our early practice or early um learning about homeopathy but logically speaking if we tend to understand about this herring sloth cure why herring sloth cure is saying about onwards why it is saying from interior to exterior why it is so so i think uh dr vijaykar sir has given a uh detailed description about all these things in his book theory of suppression but this is more relevant then we will never tend to miss the case we will never tend to understand whether we are proceeding toward correct prognosis or not so for which we just need to understand the embryology of uh human anatomy so how the embryo forms and how is it formed with all organs and how is it uh uh born in this world as a human being so we say that every uh every cell in a human uh body uh has got the 46 chromosomes so that is how it becomes a human being that is the homo sapiens so the cell the zygote formation is the first stage from there on the cell divides and it goes to form the uh blasto and here and from there the three layers ectoderm endoderm mesoderm all these things are formed so when so the cell once it divides and uh it becomes uh to some extent then it has the symmetry like right and left side of the body there is a symmetry formation so the cell has the dna that is the first process of formation so the cell getting affected or genetically mutated will be the last stage of the disease so that should be the last stage of the disease so when we get so the embryo develops like this so there is a symmetrical formation there are three layers of three layers formed in the embryo that is the ectoderm endoderm and mesoderm then from the ectoderm there is a curve uh forming into the neural plate that is called the neuroectoderm from where the cns develops so you have the cell and symmetry with the dna which is the main thing which forms the homo sapiens to uh get born in this world with all the organs formed so the next stage is the formation of three germinal layers and we have the ectoderm endoderm mesoderm and the neuroectoderm so the neuroectoderm develops into the cns and the pns so that is the neurological development of the baby in the first stage so when we have the neurological development then comes the then the body needs to grow and it needs to form all of the organs so the next thing what needs to be produced is the growth hormones and all other hormones which is going to set the growth or development of the body of the fetus so the then comes all the hormones and the hypothalamus and pituitary and all the endocrine glands all these things are formed in the next stage then comes the all the once the growth hormone is formed then we have all the structures getting uh developed in the body so we have the lung hearts the brain brain is the first one then we have the heart lungs then all other respective organs like kidney uh till skin then we need nutrition to all these organs so the nutrition is through the blood vessels and the lymph so we have the all organs then the blood vessels and the lymph then once these organs are formed they need to be protected by the skeleton and the muscles so then comes the connective tissue and the bone uh skeletal system and the muscles and also the skin that is the dermis so this is the next layer then comes all the tracts like uh respiratory tract gu tract gi tract all these tracts which is connecting the internal body to the exterior then comes your nail and appendages carnea conjunctiva all these things so that is the ectoderm so we can understand that there is a neural formation then the hormones then the organs then the connective tissue then the tracts which is connecting to the exterior then we have the nail and appendages which are the lesser important organs so how is it formed so now we get to know the body forms from the neural plate that is the brain so we have the cns and pns that is the most important then we get the lungs and the hormones then the lungs and uh heart then we have the other organs and that is how the mesoderm then endoderm then nectoderm organs are formed so this is the way it is formed so now you we can relate this to the herring sloth cure so he says above downwards so there is in two to three weeks of embryo formation there is a you know end defined like which will become the head and tail and which will become the posterior and the ventral organs so that is called the cephalochordal axis and the dorsal ventral axis so this is how the body uh design design like where is the head and where is the tail so above downwards then we have the posterior to anterior from interior to exterior then we have most important organs to the lesser important organs then we have reverse order of cure so for to understand what is the reverse order of cure generally we go only by the symptoms but we need to relate this to the myasm also as per dr vijaykar sir he says that we have to relate to the reverse order of the myasms so what is zora it is just just simple inflammation what is psychosis it is hyper or hyposecretion or any deep deformities or external growths or internal growths so any accumulation um any uh disfigurement or any hypo or hyper is coming under psychosis then we have the syphilis that is the core distractions so when we say when the patient is presenting with just soric symptoms he will be in the layer of sofa but if he has gone to sorosyphilitic then from syphilitic to sora it should reverse if it goes to sora psychosis then it should reverse to psychosis to sora if it goes to psychosis to syphilis then syphilis psychosis then sora so we can relate according to the presentation of the patient and assess the prognosis so this is how we relate the herring sloth cure um to the embryology formation this is well explained by uh german new medicine also so from this we can understand how the layers are getting suppressed by during treatment or without treatment so uh so this is how we have to assess the prognosis of our patient in each and every case be it acute subacute cases chronic cases um one-sided diseases any disease we take we have to assess the patient with these things through either by the symptomatology of the patient or the biochemical analysis the blood reports or any other reports whatever we take in the patient or seeing the disease like from which layer does it get to the next layer or it is staying in the same layer in different direction all these things needs to be assessed carefully in order to understand the uh prognosis so now uh i would like to uh jump into some of my cases uh uh upon which i applied i and i get to know how this theory or the system itself homeopathy itself um how great or how it is working and how i'm failing uh in each case and what needs to be done next so every follow-up is important uh not every case opens up in one or two prescriptions it takes a lot of time to understand some of the cases it takes very little time in some of the cases so it never a patient or a case never um you cannot judge just by seeing the patient or by judging the diagnosis to tell that our case is successful or this is easy or where it lies and all those things these are some of my experiences you know i will just uh try to throw some insights on this i had a seven year old boy who presented with fever so his crp levels was almost 10 so he had fever on and off initially uh then uh they were giving some bell nakswamika and all that the child was not uh well but after a week or like four to six days the patient has presented with a crp level of 10 to me so the favor is much his activity is dull and he has got hyperpyraxia now so they wanted to admit the patient before admitting they just consulted me for what to do next so he presented with some symptoms i repertorized the case i gave some remedy but it didn't work the fever remained same again they were rushing to the hospital on the way i got a symptom like the patient was sweating a lot but the temperature was not reducing and it was hyperpyraxia so i just referred boric materia medica and i gave pyrogen one so as soon as i gave pyrogen the fever reduced a bit the child was okay but the activity was still less but the fever is persisting but it is has come down from hyperpyraxia to lesser level he is not throwing any other symptoms but this much difference i could make so i just wanted to give one more dose of water one teaspoon and just wait for some more time and analyze what is happening so now after six hours now the patient has no temperature no temperature and the patient is okay he has become active he started asking questions as usual like any other child then he had good appetite so he asked for something so until this one week his appetite was not good so he ended up eating something and he never throwed up or he never had any symptoms of rhinitis or cough or anything so now the fever has subsided and the patient's general vitality has improved from the sick state to normal state so he has come to the come back to the normal state our prescription is correct what to do next next is wait and watch now after four days the fever subsided but still they had a doubt whether the crp level has gone down or not they went and checked the blood since the patient's vitality was good and he did not come up with any more new symptoms which is pertaining to any other system then i thought the prescription is good and i it was good to go for a crp check and it came to normal this is the acute case so i had one more case where the lady presented with fever and she had some throat pain rhinitis and some hoarseness of voice this is a stage he has come to me so it may be um like four to five hours uh a fever she has ended up meeting me so when i asked her she said there is incontinence of urine while sneezing or coughing this is the symptom she presented and i repatrized the case for that time being whatever symptoms i got and the remedy indicated was phosphorus so i have given the phosphorus after that the fever subsided immediately she is active but uh i just wanted to understand whether she is okay with this prescription or should i go for the next prescription because she had uh both sneezing and coughing complaints also so whether and she had this um hoarseness of voice also so the uh the fever was due to acute infection and it is not simple rhinitis or uh it may be uh pharyngeitis or laryngitis so still more down and it should not end up in bronchitis which is extra exterior to interior so i just wanted to ask for the symptoms so the patient i asked what happened to the incontinence so the moment fever stopped she had uh no incontinence of urine uh but still um she had sneezing and coughing so sneezing and a bit of occasional coughs were there but her incontinence has so the nervous system which was involved uh during the phase of fever is not no more a presenting complaint now meaning the most important symptom or most important organ involved in this particular acute case is eradicated so now she is throwing up with sneezing and coughing should i go for a better prescription or repeat the dose or should i wait now since the fever subsided after six hours then i just waited and if at all if the fever or sneezing is persistent i wanted to go to the higher potencies and so then since i have already given phosphorus i just waited and then later on slowly the cough reduced then later the sneezing also reduced so it is in the most important to lesser important organ so the cough reduced incontinence reduced cough reduced only sneezing remained that also reduced her hoarseness is better she is all right in a day or two so this prescription is correct but not every case is going to be this successful especially me even if it is an lrti or urti or any fever or any other acute infections or any other chronic diseases for that matter so when we say the acute or self-limiting diseases called the violet viral diseases why do they say self-limiting this is a question which was there always but when i saw the literature i found that in viral diseases it starts with fever for example if you take measles chickenpox all these things so it starts with fever then you have either complex spots or any mucous membrane involvement then we have the rashes outside the body so this is a self-limiting disease because if it gets worsened it will go and affect the brain you may get emanates of lightness so why because the the ectoderm is connected to the neuro neuro ectoderm so what happens if it gets suppressed it goes to the neuro ectoderm affecting the brain immediately instead of other most most other organs so that is a presentation why is it so because these two are closely related ectoderm then we have the neuro so it is directly going and if the if you give a remedy and it goes to the brain that means we have suppressed the disease so whenever in polio or any other disease chickenpox or any viral encephalitis if we get to know the case we will understand that they have suppressed the fever or the rashes to any medicine so if the body's immunity is good it will not get suppressed till the higher level to the neuro ectoderm it will get suppressed with some psychotic symptoms and they may be presenting with not well since chickenpox or that viral fever and they will have some joint pains or some other problems which is limiting to the other organs if the patient is in psychotic phase if it is he is in physiologic phase will go the patient may go to the encephalitis and it may go to a fatal multi-organ failure also so in viral disease when we say self-limiting most of the cases when the immunity of the patient is good or when the patient is in still in sora they present the symptoms they throw the disease from exterior to exterior and they'll be all right so once that viral multiplication is limiting by the body's immunity he will be all right even without medicines so in this kind of prescriptions we should be very careful not to suppress the disease from the exterior to the interior to the neuro ectoderm so now i think in amoebic encephalitis which is getting presented in kerala nowadays so we get to know this is how it becomes fatal they give medicine for the fever or the diarrhea or whatever the case is presented with and this amoeba enters the brain there is an encephalitis so the patient is in sorosyphalitic case when the syphilis becomes more the patient ends up in fatal outcome so we should be very careful then um i had a case of next case i would like to um present this because this is exterior child very frequent recurrent cough um rhinitis and allergic symptoms he while keeping on throwing every month or every two months it was very it was not periodic but it is coming in irregular intervals every now and then uh it's like every time the patient comes i take the case i'll repertorize the case or i will refer the materia medica i'll be giving some medicines one or one medicine then and he will come up with more symptoms then it may go to the second medicine uh then it will get subsided and he will be all right so the main peculiar symptom in this patient was whenever he has coughed he had leg pains this was presented every time i referred the case i initially i gave arnica it didn't work then i thought uh leg pains maybe rostox may be helpful i i i whenever i repertorize the case i am ending up with one or the other remedy i am trying each remedy every time but uh i am not successful because you we are getting the recurrence irregularly but in intervals this is what's happening so i wanted to assess this case so i sent the patient for crp test another test and we got to find that the patient has very severe vitamin d deficiency and the patient's parents were doctors and they wanted to give d supplements but i don't want to give d supplements because it is in the deficiency level it is more interior and it is affecting and he is getting pains so when i referred nerve repertory i got the medicine capsicum and through ifps talk one of the doctor um he also um get to say that um for vitamin d deficiency capsicum and silica were very good remedies so referring this i gave a dose of capsicum and still the patient is under treatment he has um course but not that frequently every month or every month or two so in this case what happened is we were just giving symptomatic treatment the patient was all right again he is coming back with the symptom he is symptomatically all right he's coming back with symptoms but when we get to know the scientificity behind that he had severe vitamin b deficiency once that that gets corrected then slowly he is getting recovered from the on and off recurrency of the problem because i have tried tuberculinum i have tried all the medicine in each go i take the case repertories reformatory medica give a medicine but he is coming back and uh once i gave capsicum that that is the indicated remedy and he is all right so now uh these are the acute cases now i would present one or two chronic cases also uh to understand from which layer to which layer transferred and how i ended up in giving some medicine again a patient of 20 30 year old this lady who is unmarried she came to me with recurrent cough and continuous cough this cough when it will stop and how long it will prolong she is unable to say and what is the triggering factor she is unable to say well then i kept on asking questions whether it is related to monsoons or whether uh whether uh any allergic to any food or to her cycles or anything she is unable to say what is the exact problem how is it getting triggered so no idea so every time she is coming we are referring we are giving the medicines and later uh uh when i just asked like anytime you've got let's see that some of the patients when they present with acute complaints they don't disclose about their previous histories how much ever you probe into the case sometimes they fail to say because they think that these two are not relevant and they don't come up with the symptoms so when we ask the when i asked the patient repeatedly after say for almost three to four months later uh then she came up and she told i was admitted like before coming to you few one or two months before i got admitted in the hospital and i had a blood transplantation now i asked for the papers and then she got me the papers and i saw only the hb level was very less like six or five and she had been transmuted some blood so had this been without any pathological condition the blood transfusion itself could have helped her there is no platelet difference there is no other bleeding points um nothing with the patient now how did she end up with so much of anemia no clue about that so i just asked them to repeat the blood test and and i also gave for thyroid test but in the earlier report the thyroid test were normal actually she has been given only blood transfusion and she has been discharged to home then later she has developed this cough symptoms persistent symptoms now in the meantime i repeat the case with whatever symptoms were relevant at that time and i got iodine so since i got iodine i just gave her one more test along with the blood test for the thyroid profile test then now the test came like she has hypothyroidism so here the peculiarity is she is not gaining weight but she is in hypothyroidism she is eating well she is hot but she is not throwing any symptoms of hypothyroidism because probably it is in the initial stages but it is affecting her blood count the moment i gave is by first ioderm her cough DMU first and i waited for some more time whether is there any recurrence yes after one or two months she again got the recurrence of the same cough uh with no throat pain and no fever and other symptoms so again i repeated ioderm then now uh this time also i didn't want to go for the test the um when she when i asked for the blood reports her um HB count was 9 earlier when she was admitted it was 5 or 6, I don't exactly remember but it was very low and they are transfused blood, so now I waited for 2 more months, she had 1 recurrence and I repeated Iodam, the next time if you have any symptoms you just go for a blood test and come back to the clinic, this is what I told her, so the 3rd time when she came back, her blood reports were normal, her HB is normal but she came back with same occasional cough sorry, recurrent cough and that has a prolonged duration but this time the duration between 2 episodes were much longer so I repeated 1 more dose and I just waited, after a year or so, when I see the case now she doesn't have any cough or any other symptoms and she is all fine, this is a chronic case but presented with acute symptoms here also, initially when I was treating the case as acute disease and I was missing many points and I couldn't hit the case properly, so when I got the history, the moment I got her past history and gave her the blood test and when I related everything, then everything fall in place and the correct medicine was hit and she is correct, then if time is there, we will go for one more case this is a case of psoriasis, this lady who was a teacher 62 years old and she was been presenting with psoriasis since years she had to food, she had very bad psoriasis and she was not very reluctant to come even out of the house so she came out of the house one day by some reference and came to the clinic, presenting with a lot of shedding of the skin with severe psoriasis full of red in color which is presented to the clinic now I have taken the case then I have given Caliars and with repeated prescriptions like monthly once or two months once, we repeated the dose and later after three months she was already completely cured of psoriasis this is what was the present presentation by the patient now I thought Caliars, the prescription was apt and she is alright and she has no psoriasis she never turned up for almost a year after that again she started presenting with psoriasis when she got back to the clinic so now she has presented with psoriasis then I believed that Caliars is the right prescription and I gave her the Caliars but this time when she came she was very moody she had she she was emotionally disconnected with the family everything something is hinting me that she is not all well like the last time but she had some emotional disturbances and there is a presentation of depression kind of symptom which is more than the psoriasis what she is presenting but since I was overconfident with the prescription of Caliars I wanted to go with Caliars I gave Caliars one dose this time what happened in two weeks to my surprise it got subsided immediately I thought okay it's all cleared and she is all well now what happened after four weeks she presented with vomiting immediately after eating so I gave Caliars 30 potential so she came with severe vomiting projectile vomiting immediately after eating or drinking anything she has lost her appetite completely very indifferent with the family members and she is talking many irrelevant things but still in she was in her her mental condition is good but still she has thrown up all these mental symptoms along with this severe projectile vomiting now I was very skeptical about how to go about this so what is the prescription should I give and she was presenting like I am getting wave like some motion in the stomach immediately I am averse to drink water and eat this is a very highly syphilitic symptom because the patient is unable to eat anything eating is the nutrition which gives the body to live or to grow but this lady is presenting a symptom which is against nature to live so meaning it is a highly syphilitic symptom and she is not normal so I asked them to go for a CT abdomen so they went for the CT abdomen and the diagnosis made were some lipoma inside the abdomen on top of some part of the intestines this is what they have given the report now my question is she had syphilitic which is highly syphilitic she is shedding all the skin and she had severe itching burning red color skin and all that I gave some medicine now that is partially alright but she has come up with the lipoma inside the stomach so I thought where is she whether she is becoming normal or she is going back to abnormality I couldn't decide I was referring to theory of separation and I was discussing with other doctors also but I was even guilty like whether I am doing some good to the patient or not this is what going in my mind so I couldn't decide but I took the symptoms I got mesirium and sepia so she being very indifferent and the symptoms were very often and other things I wanted to repeat sepia so I gave sepia 30 and I asked them to repeat but now she still started throwing up vomiting this has become very abnormal and so I sent them to some of the surgeons and they told like this is a rare condition and it is just a lipoma nothing to worry and since it is inside the intestines it has some pressure symptoms that is why she is vomiting this is what they have given a picture and they told if you are doing better you just continue with homeopathy to my surprise this is also again a surprise by an allopathic physician who is going to say okay you go ahead with homeopathy and she came back to me and she was just presenting with the same wave-like motion and projectile vomiting I repeated only sepia and I sent her but the symptoms are not subsiding but she this disease prognosis was getting worse rapidly and suddenly she ended up with vomiting severely and they admitted in the hospital and they got to know it is a cancer it's a cancer it's a very rare type of cancer and the lipoma which was diagnosed started spreading to the other parts and she is very badly responding to any kind of treatment so they couldn't even finalize the protocol to treat her by the time they discussed and arrived at the protocol she is so it's one case which I lost in spite of treating her for one year where she recovered better and for one and half year she was alright then she throwed up with mild symptoms of psoriasis but ended up with cancer so the disease prognosis was worse the moment I sent her to the allopathic physician they had given some injections also it has suppressed this disease and no more sepia or caliar was working and the potency selected was also maybe a mistake so I admit this but I learned a lesson so when the patient is not following up for a year or so it is your duty to call them and find out if they are interested to find out and assess the case how they are doing and in the recovery period or when the disease is not in that acute stage it is our duty to treat with the anti-myosmetic or any prescription or any individualistic myosmetic prescription so that she could not have ended in this pathetic condition in spite of she being directed to homeopathy I couldn't help her I feel sad about that but that gave me some amount of experience so I learned a lot from this one case so I would like to conclude here with these many cases I hope I have shown some insights on the follow-up and retrospective analysis how important is a retrospective analysis to understand what we are doing to the patient so the takeaway message I give here is through success we learn and earn earn experience earn familiarity earn more patients earn money but from failures only we learn and we earn the best experiences so though I was guilty but I learned a lesson to follow up the patient to how much of an extent possible thank you thank you so much for IFPH for giving this wonderful opportunity to present some of the cases so if anybody has some questions we can take thank you thank you Dr. Bheena for such a wonderful session from you because you were just talking about the follow-up and retrospective analysis of course this is a very good thing that everyone has to follow up because a follow-up is something great everybody whenever a patient come and to say that doctor I am having this much problem but I am having relief but today I have this problem suddenly we may attempt to give some medicine that is what happens but we wait and see whether it is a normal symptom of the disease or something some other reason behind the symptom sometimes if we wait we can see that the symptom itself may vanish without any medicine but at times we need to change the medicine or sometimes we need to give some acute medicine at that time and that's what we will have to look into and as you rightly point out that in Kerala we have this cerebral amoebiasis or meningitis this is what happens nowadays and a lot of news is going about this particular disease this is a hyper that being created by the media to usually people may fall in such rain that oh I am having this symptom so I may be suffering I am also having this disease so I may be getting to death like that so this kind of phobias are not good but I still remember a case for chicken pops while treating what I found it was that the person while treating the patient was not responding not even calling but that means that the patient is better actually he was better for some days some three to four days and then after one day one fine morning his wife called me he was a person of having about some 40 years and so she called me and told me the doctor the my husband is not doing well and he is looking at the window at the top of the roof without changing his eyes so I felt that there is some trouble with his head that is something some trouble is happening in his brain so I laughed to his home and what I found that this is exactly what the condition of the patient he was having staring look and he is looking at the roof of the room and when we look into when I asked what happened and when it happened she told me that last night this patient is having so much pain in his leg and he is not able to walk so I from the very talk itself I understood that there is some problem with this brain is going in this so that means the disease condition is getting worse by means but then I have to wait for some times and then I have to I told him that don't worry to the family that we can manage the situation I just called the I love the persons to come over there and to check the blood and everything and all those things were very high at that time that was creating levels getting high his ERP was very high ESR is more than 100 and then what I just do was that anyway I have the confidence in our system and so I just took the case and opium was given and thereafter I went by the evening and also I asked them to call me regularly every three hours like that and they called me and informed that doctor he's doing this and that and by evening when I found that the patient started moving slowly his eyes I started moving and on the very next day more the next morning when I reached there I found that he's a little bit fine I took all the photos and was there I have presented this case in some of my presentation in the earlier editions of our webinars and within two to three days he became normal in that way anyway what happened was that as you said the sore condition went into syphilitic stage as you rightly pointed out but in those conditions the confidence in the frankly speaking you may be frightened whether to go move forward or you just allow the patient to go to hospital if I might have sent him to the hospital he may be in ICU and the condition may be little more worse than what happened so if we have the tools to cure the patient that's what I have to say just like in your case also you told about the case frankly this is what follow-up is all about follow-up one need to assess the case and we one need to understand what is there in the case and how to go into the depth of the case and what will be the prognosis of the case whether it will go to bad or but the thing is that you need to observe each and every time to find whether the patient will be getting back to normal or not but we have enough tools with us but utilizing that using that tools in the right time will definitely help the patient so this is what the follow-up is very very important I must say so choosing such as a wonderful subject in this evening is really a very very appreciable thing and we congratulate you for bringing up such a session in this forum and some of even what will happen in acute disease how can one manage chronic disease and all those things were discussed briefly and very very nice presentation and it is the time for discussion and those who want to participate in discussion can join the session of course Dr. Manoj is here doctor can add something more on that because he's a person who is having very depth of knowledge in our philosophy so I invite Dr. Manoj thank you Dr. Anesh before that Dr. Deelalada raised the hand and she's waiting yes yes Dr. Deelalada yes Dr. Veena it is an excellent session thank you and first I first hear that the capsicum is best for vitamin D deficiency thank you for sharing your knowledge and the next case you told that lipoma case when a lady with lipoma case you give her Kali self isn't and which potency was that Dr. Veena it was Kali R's and I gave 30 potency with very less repetition at the correct time investigation done there and referred this case to an allopathy physician and he supported with homopathy it was excellent thank you Rina please come again to the same platform with next excellent sessions also thank you dear thank you okay thank you yes there is no doubt about the potentials of these talented physicians that's the most we are very fortunate to have such fellows in our platform as you mentioned the role of myasm is most important the metastasis disease that nobody can predict the last case you mentioned was lipoma it was turned into malignancy so very difficult at the same time only I think with our philosophy we can at least predict as Dunham says about the nature and conditions of a natural sign should capable of provision then another one should capable of instant progress provision for provision yes that is most important thing because we can just the abroton against or kalmia against lot of medicines are there the metastasis is there moreover the transition from the least vital part the most vital part is also that we can expect so that's the importance whenever the patient is selected a medicine you should suspect but when you select a remedy definitely you can expect so there's a gap there's a big gap between these two unfortunately we are not at all bothered about that we want to arrive a conclusion yes this is the medicine we got the medicine so that's why when you are in doubt don't but how much it is possible we don't have such a mental stage we have to develop our mental capacity still more and what is more important is the reading the philosophical reading is very much important then again the repetition importance all these things diet and regimen all these things are very important nice presentation you have mentioned the capsule item then the capsicum then well an interesting reference by dr. Kent yes it is a devilishness the capsicum patient is a devil that is the word used by Kent so again you please come again you regularly attend our programs just like dr. Taneh she is doing all sorts of hard work after his practice rushing to the platform and conducting all these things really we must appreciate dr. Taneh and must give some sort of to him because of this tremendous spark thank you dr. Veena for coming and presentation thank you thank you dr. Manoj yes dr. Veena you get very good appreciation from one of the philosophical doctorate holder i must say because he even though doctor has not get this PhD but he served it he has he's having such a depth of knowledge in our philosophy organ and philosophy dr. Manoj why can't you try for that even at this age people are doing that yes after my return I hope so otherwise it's difficult because in the philosophy a lot of ideas there but to capitalize on that we need hard work because handymanian philosophy is beyond our all expectations and our thoughts it is totally based upon the what we call the minuteness the infiniteness it's not really easy when he described about the cause of disease you can refer in the first first edition of 17th footnote a wonderful expression is there but he he has that a person must change because he came to understand that it is not at all possible for a common man to understand all these things we know you can refer that first edition of our ground a person 17th footnote that much depth is a philosophical depth so without as rightly said by Kent those who don't have a philosophical bent of mind can't understand homeopathy even at last Kent said what homeopathy God only knows that much depth is that much extent and we can't imagine how the potentization brings the power of medicine how it becomes possible to use all these potent medicines into safe medicines the cyanide the inert silicia the heparcel the calisone all these chemicals poisons all things were converted into safe medicine proved medicine you can use as remedies that's the talent of any man so only by adopting the Indian philosophy properly going through the end depth we cannot understand homeopathy yes you can add something more on that actually speaking a very well said narration doctor sir because when we are speaking about dr Hahnemann he has given the chronic diseases he has given the organon he has given the metri med three important things of homeopathy so how did he arrive at he had done a tremendous job tireless job on this to give us give to this world about all these things now today we are speaking about nanotechnology quantum physics no one can imagine a person who has given insights about or the basics about all these things 200 years before it's very highly surprising what kind of intuition or what kind of divine power he had to discover all these things which is hidden and given in whatever science available at that day to make the people understand you go by the symptoms you understand analyze give medicines and follow up like this give medicines this is Herring's Law of he has thought about embryology which was at the nascent stage at his period now we think when we study about embryology today we can understand how we have to approach cure with Herring's Law of cure just relating to it to the present science which is very scientifically given narrated but at that time the science was not in this stage in this advanced stage in his time still he was able to give insights about you follow this and give medicines like this so that you will end up in cure how many cases he would have retrospectively studied day and night to give this one what to say gem to make us all successful homeopathy I am not saying just a homeopathy they are treating in and around cases acute chronic and we are ending up cures only because we are this time science is standing after so many years without any single flaw people may comment good bad right left about homeopathy but it is a science people have the knowledge they will appreciate the depth of this science if people have half half cooked knowledge they will not believe they will question everything but when as and when the science keeps growing it will keep explaining how this science has emerged and one fine day they will grab this science and they will say it is theirs that day will also come yes the foundation homeopathy thing the Indian philosophy says there is no difference between the cause and effect these effects are only the manifestation of the cause that is why we are totally depend on the individual symptoms the individual symptoms are nothing but the reflection of the cause recently they were saying about this the genetic medicine the genome theory but the phenotype is still out of the syllabus they are saying precision medicine to keep the right organ or right place so that is not in like it is not treated in masses it should be treated in individualization so all his theories are getting accepted slowly but they don't want to give the precision to homeopathy or Dr. Hanneman because of the half big knowledge which is currently available when things are proven it will get set yes definitely one day will come and where Dr. Hanneman will be will get the Nobel Prize because people will realize that what was homeopathy philosophy and whether it was working and how it works now and what was the relevance of homeopathy in those days and the present day nothing has changed but the homeopathy is still there in the same way but it is improving that it is flourishing like anything that's why we reached the second largest system in the world and homeopathy will grow because of persons like you are still there and you people are carrying out such a wonderful method because you are just and you I know that Dr. Benina is enjoying every bit of your practice and that's what the physician who enjoy the beauty of this system definitely will be the most successful physician that's what according to our Dr. Kent in his philosophy so this is what every physician need to be and need must be and should be and child be and the person always started loving our session and once you go in that way definitely you will be the winner here and this is what I would like to say about your session you really deserve kudos from all the people here and those who watch us in the coming edition of our time and tomorrow we will have a session from Dr. Ankita Krishwala she is from Bihar and presenting Anger Myrit in Homopathy another philosophical subject is coming on tomorrow also so with that we will have to wind up the session I invite Dr. Manoj to say a lot of thanks to the session also thank you Dr. Vena for your wonderful presentation and all those participated and Dr. Ranesh who are coordinating all these things thank you once again thank you Dr. Manoj and those who attended the session once again and tomorrow we will see the same we will meet at the same time good night and so over to Dr. Manoj to go read the Malayana session now thank you Dr. प्रणों इल्ट विशेएगल अनुपंध विशेएगल अनुपंद विशेएगल अर्यून्द आर्यून्द अधुए अधुवर दन्ने अधेद रणियाई इलूं अधुवर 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 अधिवत्रा मेडिकल संद्नमे उबच्छावादा अधुवाल था अधुवाले एक विशेंगरन मार उंडायरु युष्णामार इरुण। विशेंगल पडिचेट्ट्टुलो अधूंड अधूंड़ अधुवाले उचान। अधे हम सम्हिधा सम्स्कृतम सिथ्थांदम अवप गौण्मन आयर्वायदा कोड़ तरुप्पूनु तरा अवड़त असोसेर प्रोफसर अब वाइदेगीय सुपाषिदंगल अंदर वेली बुसांद ने उन्ट विरुवाद इवाद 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 इवाद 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 ईवाद इवाद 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 इविश्पूनू न मत अबूतोई न वेरु ए जन न cloudy विद तरूषिट ऑन बूर अंदर इंप डियेली बूर इंचनम् थूराबध इख्ञ जिए सेण céu ए अधर अन्जिदूर नमस्कार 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 जोलीए Alem बादनम बिरिदों बिरिदान्निदेर अपटने उपनस्कार प्रिदोंड़ सोंडों निया नगाणेश्यारीश्यास्म अनिशयाषम तरिफंटराइड रिवंद वरुटु एंटरें कंडूरिमाए जोली यह िदुएु अधिक्या नविभागम् अगों संस्क्रता भाषे इड़ पठनेउ परतेजे पर परतेचे अद्धियावरान। अपई। इ मून विष्यंगल क आयारजेन। वगूपपान। सम्हिधा सम्स्कृता शिधान्दान विफादा। यदॉन अधिता सम्हिधा सम्स्कृता सिध्धान विफाद। अभिनने के विषयर्टेयर के घम और उड्लीस घमें भा specific मुट धूचला कोने बना घम में भीने बत्ते रहाणे में अर्था रोध। ननगी यारेचीुए जानें जयानें दे इशेयतेलेके गड़का। veggie अधिमेतने शुष्थु भाषिधम्यािएन गड़ान तक ढ़ NICKigonुवल निजितने सम्य कायए वेंडा वन्य जैए परय पच्च्चुलीय टु процесс झालज हमें उसमें लुट्वा तो नहीं को हीले कर इंग अ bene चिरुब न्न jotka हमें थाउ आफ उन खाशिद्थ जर शुम्या की खाशिद्थ संव्मीक नथे वेंड़ दोओ अजय को भी थार अभड़ा अजय पते तूदल दोड़ अजले अंतर विद्रक्षण भान्टर भांकर अलाट अच्छारी विद्खन गवब था स्वाइद को भांकरे अच्छाए भाष मध नकोषण भाईगी। सुभाषिदा साहिति। तुन नियानी आयरुवधिन वेदंगे उबवयधम के परहतें वेदंगों उबवयधilly अजर्वध परहतें। वे एक सब्ढ moundे पर नगिकु wipes मनें एगेंगेни, खनम कले स्मय जिएड़ को आएड़ा फेटेटेंव के एडिकु mobil को सब्सकेन अटेंगे ताल कि Anda को भीसेए प sürच्छाने में पर नें, आधिए प्स्षाद्मांगे जोगा जिएगें बीतल प्लचाने हैं लगचेन सब्सके अधर्वाववेद आद चुछ अधर्वावेद तरुछ पड़ा प्यामर्शिंग फट्टुटिक के पड़एर। अणिवेदा पुरान भारदी अस ताहितियों परगारशेंगे पुरान भार्दी भारदी अस्ताहितियोंगा संदर्भंगांड़ अर्धदी का रहत्रॉ विदे रोड प्रत्यों जालबाद विड़ा पुजिपिछ पूले इधर पॉली मेत्व में परनोट उप्ट विशयंकिल उप्ट भाषे लो के अगा असाधार्न माय रागल्पियां प्रगड़िपिचे दूना यह विड़ा सूजिपिच्च पूले तन्या, वाइधियों मु वह उन्हों शखती है तुद बहनों का बढ़ है जो नहीं है उए पुरान, वबद विशत्तिया थाफ्या की अश्या, पिरान, बढ़ भी जो ऑना, ... इन पुदु आफ्पेच कर दो पूदु पुदु इन वाहाद उन्यारादा कि युदूillesिवस्तु अप्रच्नाय मोई उन्यारे चाहि भजुदू वत्त मेष्च यूदू सवस्तनाय भी तुम चलता दोग़ उ स्वस्तित रुख्थन अधूर पुरुथनु नधे निए अधूर पुर्तित वों अधर झावस्टायमाथिवाने अगिवयावशन अधर शुतर कमाची शुछध के आप darauf SERIkaनी अधर्osterनहार शुछित कर द फड़े द अधर है। आर्योगे संबरक्षन निम् आर्योगे परिवानन सिर्मेंदी उग्योविक्षिन नर्दैस यंगले ल्याम प्रोडिके रिष्टावर्थ वन्न रंडाय परायम। आर्योगे संबरक्षन नर्योगे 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 संबर वेवेड़ोन को टोन अणकी है विए वाला उत्तांपने शारा में अवाला निद्रा को बुला अपतांपने शादांने स्काला आपकरणे हैं निद्रा निद्रा को अवाला हैं कंसरे लिपार क्यों हमने श так किल अभस्ते से का किल्साईस अभसे, विवरार के विष्यकशध है, विवकर दर आद दृस्तिता अभिस्टति अग्ता, आद अधुने ब्रोप्ता धुंडेत ऑधुराना विंड़ विद accelerator, 20 सविप्से zien, शather नंटा थिए immersion written toddler, सभर्ण भली रफ podstaw लागुष्ण सभ्षें फाज लुडशा ये राशे thumb agreement कर दो चाह्ती आमें टिंद में सम्मुण अरियमिंग기도 ये लुड्यानाचीए महारी 54-00 में 50 to 50 MIL1. यो 19000 कि उपमाले इस न, मानिफसेशन इस न, मनों भरनमा वास, इस शची मिंपतिं, irregularly situaçãoम्में 101ooh almost 25 की atkalất 3、 प्रुड्ड्ड्य में 549 साहर ऑarlot तो इस अधन्ना अंदर दोत मेरे पुषटी के अभ्यो की còn बीक्षोवती, तिरिणी ब्हुत नॉज सभी, या विल tiet। उती पह दोत मेरे सकती बातल से जाकाने से शहाने पुष्टिकर बातल सेखी की अभुष्पय की चरिए तिन्न बदाद कार्यान पुरंदललन पुरत्तेक तल्लणन प्रक्रियद वेराने सोधन जिगिलसाँ. आधल ल्ला युटाक्रिया इकुल्ला कारणामाइट अभ्यंदर थो वैशम्यम्, अभ्यंदर माइटला विश्वोपम्, उरी इडथ्तरम थीवरद मात्रमें उड्वु, अभरु माध्यम थीवरदय उड्वु एंगिल्टु आदिने उल्लिल्तन अट्ड़क्किन उदुद प्रक्रियदेग एड़ानन श्यामन जीगिल्सा एलो वालर प्रधानमाय पंगु वाइके मेरेड़ू प्रक्रियदे अन्य जान्य झान्य परन भुड़ layout वियामथ्टिंख जोग चिगिल्सा उबाधियाटु मायरण सुगेरिकिंदु अनुल्लादान आधिमाई परन्वेरान। इदुमाई बंदपट्ट व्यायामत्ति निर्वजन, निर्वजन असे पटीट व्यायाम मेंदान, निर्वजन परन्वोड। शरीर जेस्टा या जेस्टा श्तायर अर्थ वलवर्ध हनी, देह व्यायाम सम्ख्यादा, मातरया तम समाझरे। मात्रयातन मंपें जो नुछ फीक, सब्सुंस मैं कि बड़क फीजjob又 not 하는데 में इंशन्कियद के एन लिए लुघिगी, सब्सक्राइडिकर निएटन अचेश्टीजडगा लेगे at programmes स comum, सब्सक्राइड़ जिना सब्सक्राइडियों समाजरू टिरिदे ये अओड आपियंगे ये पी Commission. टिरि शयरी जाश्चार. आसरी जुँड खा बडवाइन, दिले आतर इने, Прिवार आख मांतम ओर मातुम टताम है, आद अन्य वेल्षिक्ता अने के लोट अटु सप drastic जैसे ज़ित्तर आखे tomorrow हो लोगり örग्याँ मेरे ज़ियों झियों आछान सुनौने ज़ित्ड़र को याराम को फिर्चेक्पणो चोनते को करने हैं तुछ शरीर्वयायामा उन्न परयायनु आविश्यमाए अविश्यमाए अलमिल पर याथ आदमाई अलमिल तन्यानन, मात्रयाथम समाजरे यहीं वोग समीयक योगम इन्ट को के में इतनके में इक रिकेंगेशू में। आर्योग्यम रोगम हम उल्लावन जोगा-षांद रस जिनुम अनिवारी में वेंड़ अपर काराम मुल्ला उर्प्रक्रियान वियायायायाया. अप वियायामत्य एइ इस बीस्टन आप एप ते पर्णापो, नहीं तलत्त्त अलेके वियायामत्य वियायामत्य. यह स्वस्तन आइवर बेक्ति अब जीवने आइर्वधान अदर वरु चालनास्ना अब आइटान एटा वरु वरु डायनामिक सिस्टम आईटान एटान एटान ए लपो एफो एफो अपो इडियम आप्टान एप इपून इडिके वुटुबादु माई निरावंदर अपरक जीव निए इसोलेटग सिस्टम आपला, इस तथाज है रिधानमा जिए टुट्टु वाडवाई निरंदर अरप्त वे चु खब्टु वाडवा संभर कम अरप्टु वे नमाल कुष्टु वाडवाण वल्ल्लम गार्थ वीवड़न को नमल प्रदिवले लगार्यम्ट जीवीडे उल्लिल, विगार के रोगत्ते उन्दा कुणना, उर्य विक्षोपत्ति लेक्ट पोवादे, मुन्नोट पोगना मेंगिल, नम्मल आनिजी, शीरिकेंट चिल, चिट्टकल उन्दू, अधिने याने स्चैर्गियेकल उन्नु वरेंदू, अधिने उर्य दिवसमाज कर दूचे तंदे तंदे गेंद जोडना, अधिनिन स्चैर्गी तंदे अधिने के पासंदू मेंगरी उन्नी स्चैर्गिया विर हमाना? प्रतेज बनेचे हैं जीवी सीदुटिनेु अपैइब परिषे में अगें जीवाराने प्रतेज अगें जीवाराने बना सब्सक्राइब घरेक्टाइब दूनेरें प्रतेज अगी। फचτι अचछी मू 햇 सेध्य तरही और हिमिन अधि पिलाब में धॉपुट्व में शैना चछी औरौनहों आत्रय हैं में झीछ बेस्केल के लिश्चेट फोगती। पक्रूरिण हो जरी को जरतcipl Salut डिले अनिवायर शिनानारी के अचे चेंड़ घुटतिल निर्भंधमाय चेयां, निस्टेमाय मुटतियां उन्युक्तियाहिताई एंग जए निले निए डिच्प में चेंच्छापीया, उनिछेडरी का जए तट भ्यायामने का जए तट आँ सेते हैं, जए लिए सेस्टा विखकत हम छानगात्रत्वम वियायमा दुप जाईग। लाखवा मनुपपटु骂न। अदिफी फेडिन अछु ना कामसामर्थयन। नमल एंदानों चेयांद उनना, चेयांड शामर्थयन। अछियन। वल्टीन वुन जाएम। लाखवा मनुपटु एम् त्प्छिय्तु लाखवां कर्मसामर्थयन। प्रस्तिका मुझा एं आणे हैं। कंडिया विषबर और हुएं, नच्चाम करम भूच्पतरो्पादव फसी तुनते लोग कि survives। ा कि कि आणे कि कमार्य में आखुएंच। अद वर्याथत्य एपने मोण फ़ंधने ना developed subtermotor on a very the Allow- भमें और खंधने कर्म सामर्थ्य धीपत को इः भकनी मोट आ बितो होगों cómo भीखथ गन गात्रोत्व हो मेधसक्षै को ये stunt थे अडिज उडिया को अडिएक उडिकम्स निवारानत न सहायत हुआ सक्षे हाव विभक्त घना घातर सोम् हमिले परहनों कि परहनु फुर्वि चाहिए परियोंगेंदें कि नंटी परहनी परहन JAC जे अपरि मुझालcorANT किसा हो रॉजिँ परहनी परहन qualitu자产ी F Twelve पाध ghost पाधियां अठ्यमात्रा पडिचीँ नगर सम्स्चयं दोनेका वाल प्रस्थिगर न तेंट यह साथ हैं विल्याधिन गारतें आरो यह लगुज अरितरस तेले के पट्था मोड़ी आई तान अरिवोलोके आदियागारेंगल कायमा इत्वाइमाट्या पट्टेटर सुप्ट्टर्लेगु अरिमीदा माय शौविरेंगल रेखी गर्न तेले अब दोग्कि चुरिकी परयंगा नगी प्रक्रिकेटे वेराना सूत्रर्युबत्तिरु प्रवर अब दरनाम। सूत्ररर्युबत्तिर्णाम। आण। विपुला माया.. कडली बौले लिएक गडली लिएक पुरिके करिंगाला.. अधर वस्तिर विस्तिर विले के तिरिच्च भोगाएं पठ्चना। जबड़े पारिषाले खुरिखिते हैं रहा लिग रेगा में अग्तियम भोः... वोर्ष्टातिया, च परेच्पक अविए भिवाक्ता गात्रतुँ व्यायमादु पेगून अनुस्टिप्पन ऊरे विरृस्तित राग्ना ये विरृत्तियाना थेजिए, अनुस्टिप्प बृत्तिति विरृत्तित थेए। तर ने खिए अंन पुछी है कि अपती पुछी थिए थिए पुछी हम अच न कि अपतने अचाना चान्द इलाग ब्हुटु तर पुछी रिख शिकए हमौ सिंगा टूना कि अचारा मिदाने अच्छी करमतिया बुंद रहा थे लिए अजित जाएंड अचाराम कि अन्न अच पुट्टी यल के यववने उक्तार के मध्य वाइस वलो रुद्धन मारक गर्मिनी यलके अन्हों करने बीधदात अरते अलार के विविधा तोधिल आए अधु पर अपरे बुड़ को अपरे बुड़ रहे बुड़े प्यायामत तेले के गड़कां गड़िए इल्या चलर् वयोबल सरीरानी वयस बलवुम सरी वयोबल सरीरानी देह काल असनानिजा समीक्ष्य गुरियाद वियायामं अन्यधा रोगम आप्नुयाद परेंद दिगिने आना शरीरा दुड़िऑ अवयोबल सरीरानी वयस बलवुम अज परेंद वयायामत तेले के वोगम आप्नुए तेब यस नयधा परेंद वार्थकिं शामानेम होगश्त च्टसरी अवकां अच्ट्त अब्साफ्त अरम अच्छानलों परेंद होगम आवने बल्याद व्यायामत तेलेढ भीघर स्कनल उन जैए माने भीज़हाना खहुतaisक के अर्था जागे भूर को अर्था- भाल निसेव प्रियायताँ भूना आर। शचेएं को प्रियाप्तमय वियाप्तमय अर्थशक्ऴ। तो और लेके नमक्को वेड़ा, अधिन मुन्ने नमने व्यायम निर्देशीक्टे निर्देशीक्कें रडो रो रोगीद निर्व विक्ति लियायम असूत्र ने तो फिलेध रिवरदए चेयना मुरलें लेंदे अधारम आईटुए लिड़ अधारम अधारम आईटुए छिर्भाकु अभयोग भी रियक्षा वन्हां क значит, शमीक्षा कुष्ण, विया है, अभयोगेशनिया्त्त, ल अभयोगेशन आडि पड़्परिंजत्त, प्रिस आडिक अगार्योग, शम्लोगेशनल एक हम जाडिश्ब, तो वाक्तान सहो में आका मेरा हॉ वता है वालकोता हảiो, वर जान परता प्रताना सीक्टाना अर्षाक्णन विशए. और को में, स्सक्पाश्य द चाहते हो तो जाते हो चैनल प्रत्दन प्रताना प्रिगाना हो उ indoor vakरूता. आते हो तो जाते हो अटों चूलाव। कि बेश सो तूएय। मैंडोरी थे जारा है अ की लग्हाऊ कानी कborड़ी सत्वारी जीजी जारैमनीard कि परन भाष्य लोग्ता उष्या जारा है चलिके बख्षना अटिकें अवाद कृषिकिंट मैं अद्वों के समय इना सब्सक्राइम कर दोटूने में को सत्षी जिए अर्थे ट्री प्रतों प्यों चल्ड अट्शवा मैं शुट यह में प्रद्धायम कुछी उप पर चूणा सब्सक्टतियों अजिकें अट्री प्त् काल मुरुदेश थानुप आलत तो अवरिद वेनल कालत यहां ठोध आरी किरिद अवड नवड कालत जीएन। अब अरुदू कहल काल कनिसने पन रुदू जाइए आप वियायाम अब भाग गामाना पशे आ वियायमं था नन्य ओरुदुकल चेएम पुडू अरदू इनस वखाव मनस दू अभिषय पड़तम पाव जटपड़ ना दूपतम अब जेट्टा पड़तम दोड़ बना सली। जगी उचय बना सवाव मुटाव जख्णा बना जीय ना थे रची परोड़ा लाए जोड़ जोड़िया जें आता हैं करियम, अदिव्यायमा भगड़ सामीक्ष्या, कुरियाद व्यायमा उपन परिगंड उद इल्लादे, यंद व्योगत्त वोगत्ते जिनिपिक्त्वुमु यी ब्यायाम अधिगमाय फूम्पुरू अधिगमाय वियायम तिन उन्थ पर्तेगा शांगेदिया सत्व्यान्य उन्थाइड़ नुदाय। आट्यम साहसम अबरेद। साहसम एशेरी रक्षयतिन उल्ले साहसम बेगसम रोध जहाँ अंगने में दो हैं धमने में नए खिर्ण आज वहां चुक्राओ सने कि अवं मे तो शेइम लिए भीवर को爾प जाएं आओ्र भारोज समी आओवात सम्हान आओओजใ sliced Mulamay Sofradalha परीजितनी के छियायों काली सुपधवागा को ।े तो और देख समानवाजी याही मारेत होगे एंगे परधिरोध सकती इंगे यहाले नेने कोटावीश्य क्षान्गार्ण रिप्रमाजवूना प्रदिरोध सब्सक्ता प्रदिरोध सकती इंगे अज्ळ एंगे जला आतर में वित खाहस्या आतर उद्नागेश्च्छ्च्छ राद थिघ गडिर हे एंड सैंद्पान के दूर्ट को आपकम उन्हा ह्सोब अख्तम मैं अब्परन ब्रकर न्यों वी पुर्श्नी निया शंमतिजे होला विए इवना आवसे बूख यह बार बुणे को राइश्च एड़ों गुरंचे को राइस्टाह। 30-30 सबच्छारी तो हम जुझे हैं, जुझे Ihr पहलेखते हैं, जुझे भीनिते हैं, कर दो हम 15-30 सबस्चारीबूदा जब रहा है, जुझे एक सब्सुच्छारा रहा रहा है, अरुवद मिनिट्ट्रोलम चेयान परेंद। मध्धियवायसुल लोगे शिर्दिनोड समानमाय अलवकत निया वर्ण। वर्ण नूर्ट्टमबद मिनिट्ट्ट मुरू मिनिट्ट्टि वर्ण। अश्य। अश्य। ए अभी अधर वीदी रस्ट निरुवजन परनने व्या याम चेईंपों सद्धी कें अधारम वायमत्य शिर्ड यो तोद निश्चेगान ओधारमा अधारमाटें जिला मानधंतने परन संगथी पर्यानां चेष्टा, चारिरिगे माई आधुर जीयाश्ट आणों, साइरी आरत्ता बले वरत नी, साइज़ दे नल्गिंदू, बलत्ते नल्गिंदू माय तीदुन्ओ, अंगा ने वल्ड शायरीरिगे व्यायामत्ति ने, चैरिर्या व्यायाम संख्याधा, मात्रयाताम प्रयोजी, अ आइसे हैं परेनल, हिदाः चुकां बग आयूस्या परेनल, हिदाहिदं , अखतसे हिदाहिदं , अश करना मानम्च gri new परेड Перावूसे लिए में कारना माय侭ाण कियां थाषर ईफेक प्रेड़रां आपक कारना माद् आखत अवंसे दो सुखायूस ने कारणांग लेकुं। करें भी जो खुख़ लहाए कि अख्या के अपुफ़ हाई जिए भी जोगा है . लाखवं कर्म सामर्थियां रीप्तो ओक मेर मेर सक्षय हा विभक तक घना गातरत्वं वियायाना दुबवा जायरे अस्तांगा हुर्देति लिए पर्यामास्यमान। जाएन जाएन नाकवं कर्म सामर्थियां रुप्रवर्था जियान उल्ल्ला सामर्थिया आकवं कर्म सामर्थियां जड़रा दहनसक्तिये उत्तेजिपिकनु दीप्तोप मेरसक्षेहा सेचतेल आडिन्युकूडी उषुप्पिने शमिप्पिकनु वलेंगर करमीग इरिकिनु विभक्त घनगात्रुसुम। को मेरेशन सेचतेल οιkokफिनेगन विभक्ततador विषुप्तो विभक्तम आहेत्मी। वेंडवनाम अलंध थिट्ट पड़ती जल्ड पेशी पिशेशंग लोड़ी इट उड़ी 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 नाली कि वियायम जो शाधी एपटी तो तो लोको ने वीमिगए जो बेंगे आ लिए लोग यह शाल किड़ा जब लिए बुद्दुदु अधरिकल कर दोट जो जो आधियांगेगेम। वायो बला शरीर आणि देशगाल असन आणिजा समीक्ष्य गुदिया अप्याया अन्य धारोग माप्यार अपर ये परायन वायस बला वायसिंदे परताल अधनियांग नम नेर्थ बना डबली उच्व डर्कमनेश्मों कि वायसिंदे वरिगनने उच्व अधने तर्वा अध अधने इसां वायसिंदे वरिगन वेशाइ कि अधनी वायसि परिगन तुर्छम अधनिठी वायसिंदे वी खिय सिरयांगी वेहिं अधने पर базरा तरी याणिदे वहां कि विष्छ कि ऊर शरीरा क 와ब अभलत इस्प्र आणिभ्स ब्यान वण आदे चेन धोदिर ले के बुट कालथे के बेंप परीगने के लिस्ट्पु आद्ट जीवाता पराद बीजीएगा अधे डोदिर्यों कि दोदिर यलिभा जीवन वारान वारा जीवन यरन अदी जीवने येंगाया निरंदर कर दोदू दोब जोगा पुरिष्या साम्य वहादना। Man is a miniature of this universe, in प्रबंज़तें देमें सुख्ष्म पधिप्प दन्ना जीवतन, इज ने मनुष्या सेटीर, इन जीवसेटीर माथ जीवसेटीरों, उपनल्हा चाहितना थे जी डॉल्या कश्णालlor गय समिदान ओंड हो 20-30 अविब्धाज discussingθη जीवैब के प्रबंचते पिन्नमाइ ये संधानमाई जीवने का लिगून अविभाज ये नोग अट्वारया जीन का लिगूना उंट अमेन उन उनोतो आइकिन. एगो, आफना जीवन पन्देट उनापना डियायमती ने वाथना इनी ने येवन गारित टी आधना जीवनु जीवन जीवन फुर्फना येधने जीवन फुर। प्रामुखियमान। मैं आधे जीवन, वर्यी जीवनोई्यां। शडीदे हाद उर्यों आधे, विर उत्वास प्रत्ती प्रमुख्या रूख्तना। अधिन अधिन है नेरी अज्या को आप्टेर कर देशते के निजिए नियंदरिगें पट्छिए अधिंधी। जो अपन पून आमार्ग सी मार्ग मात्र मात्रावलीठे उपना है वर थे मेद आई के नहीं पुट करकोका सितीकों के अपल candle के कि विलोते पुट दैसके तंदेन सिंप तंदें से mainli, आई कमें क्वाङून साथ्धियूू प्रेश से अपड़े निष्टरी निष्टरव निष्टरी प्रेश और शाम जबात रिए जेडियों के डिएकर बागशाना भी आधिपारी तरह, इस अपड़े शेयरे शॉया को, विधाया में भाज ओल्ज पर शुजेए शॉया की अपड़े। और जाए पसके लगाई भी आपकर उनी तरीश पार कुप़ जन्य जन्य आए रहों आपर दूर्बले शैरियर आपर दूर्बलेश दूर्बलेश रहां बढ़्या व्यामते लेम धिया जए लिए आप अध्या शैनम आपकुछन दीजिए नगाए अध्या अध्या इस अपtsåरे संधारेत भीरों कि अटते उन फपड़ आप दोज़ें, अधcyj के सिएहरो की अधियां धड़ी जो कॉड़ी इस अदिन वत्ते उद एंता काकशी ऑम ऀद मायद गारेत भूटन उस दिएकश्या चाहिए अजित्थे लियायमु उच परिगन इचे तो उनरव भायायमु जैन। अन्य दाद मीघपनु छिए अगने अलनेंगेलों वियायामत्ती पार्णमाइ इले रोगती कार्नमाइती उनना आप्प वर उने वरे शिमिली विलस्टेशन बरहे इन उन रहर गए दिनी अ उर्दी शेम मुदिर उन्ना वंद शिदी नना उन रहना आए वालिच्ची बिडिचो नुद उन्ना शिम्हत्ध न पोले आगूंओ प्रधान पठ भून उब शत्तंबंगळ बवित वितिं क्राइध न्या नंश्क्ति बार बांगर बांगर्ण शय low low high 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 अबने प्रगर्दीन प्रभाव यह मैं शंबीधान आप ड़व सम्मिधान जी वेड़ोच वर प्रक्रियां कि अधिए अधिए रखावियमाने बादे मार यह उड मीचिन ठूना चीव दोशे अधिया, यह जब्या अन्ट कि अधिए भीदी कि अधिए भीज्यमाने कि अधिए, ंत्या मुष्णभ गाणा शुषुप्थि एंधर अधिक नदेग्यादी यह वे विल्लोग एक बंदेट जाओर। जो निए। जाओर। अपर मनसों मताङए कर दो, पिसके वह डिया के डुप गाड निदिर इले को, भरक्त तौनंत्यों पर उपनेर फिल्लुखनेNeश्टिरं तूम् पुनरुजीवनें , पुनरुजीवनें , पिछिणते ये दूर चेलब तीर इल्लात, प्रक्रियान निदीर , प्रक्रियाननु ध तो झापम है पुरी संगदीया थुप्त जो एफियामा, वियामा जागर, अबिटन शेच अधुरियामा, उर शेचते हैं, एफियामा जा जागर, जो इनन लोग्तों तुर्क्री केडवादू, प्रक्री यल्ल्याद। हमें अबड़ सुख्रेया, कर्म करें दो शोनों दो कधिता है जोन हो जोने हो जोट तेखार हुआ खुछे होको छेचेज उन् Governor आध्युपिंकं सेभसी आध्यु ँट्यू मार पार्षी – आध्यु आधबाथ, घरणीयुस जञते शीर्ढाये OUTी करेंग आध्यु उड दोगाये हो सोरे आध्यू आध्यु स्युर्णु आध्यु कोरेते शन्युप्र संदेघुु घरणाये हो और चह्यु और भ를 मैं आध् कि नहीं जाने, इस अठोप मेसेज़ा बभुए को भीया भीया मेशना फ्मुनी कि अपरीक्षिया परें कि उपर अपरीक्षिया नेडियाली सिरुभ्हाइभ अटुर्टु था एंपरीक्षिया भ्यारा नेडिल मेसेज्जी वंत अज़ाने बभुएद्वी गाल्रोवणी अधियमा चेदाल अधियमा चीदाल अधुर déjàम अधियमा अधियमा हो हेँ जा शाहसमाँ्स व्यायमा जागर अध्वग अध्वग मेंन अधुरasam combined लेख लेख शुए ज हाहा आमिदमाय चिडिश्च अधैरा आतायतो अबदोस्ट्छ। सचम्त ओस घामाम हम् अधय से बिद्ध लेख्यरे अधयां कि अगदी नहीं अधया 뉴스 तुम्बिखक का इव उयुन्ट अनेय वेल्चोन्द नखणी flashHeh सिम्हत्तेंड गधिया हुँँण. इदिला रो यी वरे उधाहर नत्र तेल वडरे व इलियागा आशेयं गुरियोंगेएंगेदे गाईरियम्नरान गाजम सिम्हम गजम अगर्षन सिम्हम इवा अगर्षन गजत्ते वळिचोंड़ आनेये वopes तुम्बिक्काई वण्ट वण रिवा में इच स्मेह कोरेशному समुपा है झाल य। गजम, सिम्हं गजम इभा अगर्शन, गजम आगर्शन, सिम्हां अगर्शन, सिम्हां थे पोले。 भजन विनस्यदी इपरयपडन काईडियंगल उधि, प्यायम, जाघरण, स्ट्रीषेवा, अधबगमन, आश्यम, साहसत लोड़ेंगी आर गारियंगले, अधियम्धिया नवल जोन भुआन पूवान पूवना सिम्हति अवन भूलजेन वुआ अभन स्वयं नाश्ति लेकिल संधिम्धियु में आज़ना हुदाना। यह विद भन्त पद वियां मत अथियामा थेयाम्से यहां ठाध्याया से घियाज़गा प्रणाध्याव्त SAYS पर शायामागा, प्रतमगा, ज्यक्टपित्तम, द्रमाक्लमा, ज्यक्टपित्तम, अधि व्यायामत कासो ज्वेरा, चरदिश जायरी। यह द也是 हम अष्रूदूद दाए मिझन सती उच्छों, ऑफर दोस्गी दोभ आख कम पुछमेंटोंगारा इसे लाओ मने रखेंट, शिराव में दोडिक dział दोस्थच्छार को अउच्छीन जच्छार आफ तोbotर की है सामी अधियमान थियमेंड है दिए हम सहिす्एत्र ट्रिश्ना लेड़ दाहाम् grande ट्रिष्णा छस्वाषम में महें लाश्टरॉ ब्रत्त लघेशने स्वासन ब進 negligence १्यार टृष्टरॉ था स्वासन ट्रन्म आलेश्णा भादम जाया सबस्क्वर्ण कर दोल नेचल कर दोल कर दोल के अज़े embora अधले प्रस्राइब, पुडवी जातीजालों, वर्यान बच्छेश्पलाइधूरों, बुदै आपक्छे, उपने किल्टमुद्टनु अधिकि वर्यान पुद्धनुदीए, जा रिख्टनुटर्अ मैं, साध्डिगी बॉद्धनुदुद्धनुद्दुद्धनुदु यह वारी की विखाए तर्ष्णाइ आप्रद नियुक्त प्रद नियुक्त अन्ट विखाना प्रद में जयान हैं जो मता में शोक्षिब रहे पढर्वावयदर बुरिदर जो शौकशिल के अगुछावदर आपु न भी विरोगमी के साथût्ट्त अपटायों दूस्म और न और पर अदियम आ geschौड़ न भीकिलं पुरण 저ोद दोधेल दूसराहता है वयायमम आयन एनने दर्ननाई। अबड़े आणने अर्थशक्ति वयायमत इंद प्रसक्तिये पिट्टी परण। अवने वन्टे मोथ्पम परमावदी शक्ति उड़े पगधि शक्ति उड़ूड वियायमं जेए नान। अर्थशक्तिया निशेवियस्ट। वेलिबी अधु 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 परमावदी शक्तिया निशेवियस्ट। कर लिए भालावान इतो जडे जो के अवड़वाने नायाओने ज जड़ाने परमा इतो जड़ाने एड़ाने के दार्थ छिवाने आर्था लुट जड़ाने झाले जड़ाने पगधी यूसेवसत। कि अचेदा काली आख आपकु आख अप्डु गालतु में अच्णुगा भगता तूण परमावादी दोगिता तंग दोगा करें एका आर्योगी आ रदाया इन्यार्णा करें पगदि आख अजी आख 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 चिताल मदियाव तरह दोनों सपत्ते हैं, सकते हैं भूजिया और रहों में पूषक नम्हां ज़ए विए, पॉषक शंपन्ने कैने रहावाया, भूषक शम्हार ज़एता हैं, वरहा जात आपके शापता हैं, वर्च वाण के शिए चाहर जू भूडगे की वेश्चा पोश्ता हैं, वरहा से बाला मुटिके सितत सु जंडत अद्टम्ट महांद मेंद्न पयाया लिए्ट सफथ। परमावदी विद पग्धिक्यन तोदिल वियायमन जिया वीलिविष्निग्द सीध अवसंदेज मंदमेवा तदो वन्यदा, नी अध अल्लाथ्त गालत बलम कुरवुल्ला वन्य वन्य विल्या इतो चेयां डगाय जिल्या बढ़ सीघ्ट हारी अष़ जिया निए खोड़पूल डिकुल अहारे अन उन अधिया शेया है थे तोधिल वियाम जिया यजिया जिला आवी भी अख्षिन लाक्ष्नि लगांद। अप्धी अगामा ऑखा, गथा टावड़्भ्धी आप श्वासा, पाला हुआण अप्पफटा श्वासा वोट्वासा मुनटाईड। मेरी नहीं अचिन भी एक अचे के अचे के अचिप फिर भूलड़ भीज़ जाए यहां जाए जा आए-घारच प्रेयो लिए जाए-जामने कम कुबूद खूदने के अच्छा भीज़ जा बादिक प्रशेका इसे यहां जाए खूदफ कि अच्छा भीज़ पारताश्समा अ इनना मात्र मल्ल वेरो लक्षमुड परेंगा. ललाडदेशेये नासायाम ने मिठ्किपुरत्टुम् नासायाम् उक्किंद भाग которую, ऊकिंद अगपुरमे. ललाडदेशेये नासायाम। कात्र संधिश्यू कक्षयो हो. मातक्क गुलिलो मठेम. कख्षते लिम वेरप्प अगामने, कात्रा, संदिश्य कख्षए, स्वेधस संभवास, थे नहा, वेरप्प अगामने, थे नहा, बला आर्थम दमाधिशु, अध नहीं, बला आर्थम अगान काका, रेदे वियायमिन चीहिएंद टुम्पत्ου, सेज़्रत ले मडख्रिकों, क प्रक्षतिल माट्टिम एधियर पिन्दी आगमनम् निंगल चेहर वेशिच्च वियामत्यू नियले कि अधियुटी अधिक एंधिन तो तम कृत्व आनसुखं लेहम भर्द एच्च्छु अधि शमावन। पुलपिल्मेंट, कि अपालोड़ एपड़ई में अपर्माजन, सरतोन, एंटोर्पिन, पोड़ रहू घंडवाकरो पुलपिल्मेंट, एपर्माधर भीऑन, दया में तान एक निएन शर्रायियम पुलपिल्मेंट, वर्माधर प्राण के सब्सक्ति अएधा पला आएम कमें शक्ति को स्क्ति अल्ला तरी दिल भ्यायामत ये लगज़ एपड़नों तो क्वेस्टनाा समय उपलाद रिकानु आप्रिस्ताम सिर्चानिया यॉर्चालीम नाशा कमान उपलाद इंप परन्जनों एनन विटिएवला संगधियल अन्यवेशन होगेवा वालर विगुलमाय इनीम परैं संगधियल रखुदन था कि इन संगधियास अर्फसेयं धब आपणियम परन्फसेग्ति वैमं कड़ियो पादोन ओक उड़े इनन वेदसां बागी होृषब अर्गिलें सम्षेयंगलों जोदिनल अन्याइक्या कि अखने जब्लेख दिक्ता रास्ट में अखना अपिया इन श्च्ताप्ड़नल्ट में अगणतों के अड़ो जी हो के अखने, दोसोर एंगेज नीघुन ब्रेयन वर्क श्चान कुड बार दिपर आफ शोट्यार णोर। वर्कें और को तुड रन के पार नग कान पर मौरीन जा को बोरा वॉरोप ने अलोएड़न चाफरान पर उडेलेगत्पेलित में रोण थे अटेर से उन अवर रखेस्व इस ढोलाम को पुस्त्तर मोईगिएने लू नवरीगारी अदित भी में आधितन नालाकोरी ऐं सुप्धिन अज़ गारी अदितन आलाकोरसा मॉस्याम भ्रवान अनुबंदम अधिएए प्रक्षे अंगने झानां इस आध में आधितन आलाकोरसां मुषयाम आपको नियुकर में तुम्हारों अपको एक्साइसाइस एक्साइस एड़ा कानू प्हेंदान जोचन सार नेर्कर परनावेल जनुटा वायस बेला अधने पुर चिंदीकिन इल्लावे चेरियर, कालम, देशम इदननो नोकावे लुआओ औरजॉच्टु झालेथ ये रूच्ट रिवेध्टाइ येच चुक को पराइ़ पत्त पराइ़ मेर्चे-श्ली एपसाल और कि इवड़े हो अप्राथ रिश्वायन दोनु, मर्यामड आपक सम्साय इगेपो. जने अजिसाम्सेम्जेकिता, रोगे लोगे लो वन्न चोधिक्यार रुंडू जांक्क वीटल नलन अद्वाने उंडू. अजये जो लियंदा, और अवो आप हो आपकर अपने में लेघु भीशें प्रेप्रबर्तुं में एडली में को किष के-स तो, तो, एड उन वी, यनि इच, अमिस लू झी डिया जो. बटने हो कि अधे पूर्णीन, जो, उख्र न उख्शन थे भळुटाट। की फूर्न भार मैया वातली हैrare,र म्想 verz Banks फूर्णीन, मैं प्रखुनाट, कुछूना जो हैंन यह क्योती है, आपन्मों और वर भर्म सब्सक्वाइबे समय के अजिए, वीट पुरिशनें यहां पुरिशने मेढ एक ने रहला बरुटिशने चेहिए हो गवाने जो रोग आपाप्टिर, जो आखिए लोगा, छोड़ाँ पर्णल भेलनावन प्रण्री हो जोड़ाइफ पूतार स्पवर्णाट वर के दिए अम्मोट को आटाए लिए भावनेश्च में वर घ्रोगा, छोड़ाइपनेश्ट आटाइट, जोड़ाइपनेट, न वर बिवायामत्ते वे लगेने वेने निष्चिया समया माठ्य वेकी। बातने विशेंगें लें मात्र हैं मैंत्र अधिक्शेट विए लोड नुओनी काई चिंद्स रहाँ हैं अन्या सम्छ不知道 में एकन्यात कर दोएज के पैका भा गलाओ शामति हो कृत्य। नंस पोकस हो और शाम ओर आवसे उर्च लुट हो अवेर्णस और रता Э्वले talent तो अशनिस नंगे जएड़ागा गुट आए जो डिप आगान हूं लैत कि आखती हो अचिती हूं अन्मीर्दें लगरा해 Hello, Dr. Cedras. Yes, I was a good one, I was taught in here to teach the MA in Sanskrit. We all know how to teach the MA in the to learn the MA in the Sanskrit. Now, now it is different. This is very different, If you are a student, if you are a student, if you are a student, then you are a student. मज़ने आइ बैदा एक आद दुइभार्फितम लेगा की परने। उस टीए निए लादो एंगा बहुताई। अब लेपाई पिर्वा चुछ उपराई लेंगे उपर कि अरे लिए भाई रवाई हैं अब अब झाले अब लो कि अपष्छा वाई फट्वा सवस्पाई हैं कि यंदा पेरिवं भीयर लुम्न रहे पिड़्टतन सानः रिक्वेस्ट यह पिड़ु कि आन्नी ओंचियो पुड़ु कि अनुय तुड़ु कर दोंक पुड़ुक्शनश वर्न्वन कि अउन्म रावा कि पुड़ुक्तै अवं डहत्तरतक्र दुट्ट्टेश चुट्टमार अरनीटिकेन आ अगाउटने वड़ायन आ अपरेग धिए अजित्रा इना अठीक नमट अरिवाली तुटुरूं। झाल झाल